हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसा महत्वपूर्ण टॉपिक कराने वाला हूँ जो सिर्फ आपके एग्जाम में दो चार नंबर का देखने को नहीं मिलता। बहुत ज़्यादा इस टॉपिक से संबंधित आपके एग्जाम में अब क्वेश्चन आने लग गए। हालांकि ये टॉपिक आपको तब आएगा जब आप किसी भी कंसेप्ट को अच्छे तरीके से समझ लोगे, किस पेडागोजिकल अप्रोच का यूज करना है, किस टीचिंग मेथड्स का यूज करना है और आपकी सोच क्या है बच्चे के प्रति या किसी कंसेप्ट के प्रति, तो ये टॉपिक आप लोग ईजिली कर पाओगे। आपके सीडीपी के अंदर आता है, आपकी ईवीएस के अंदर आता है, मैथमेटिक्स के अंदर आता है, लैंग्वेज के अंदर आता है, सोशल साइंस, साइंस, मतलब सभी के अंदर ये अब टॉपिक देखने को मिल गया है असर्शन और आपके रीजन के नाम से, ठीक है, यानी जो आपके अभिकथन और तर्क दिया जाता है। अब देखिए, इसको शुरू करा था जो आपके सीबीएसई बोर्ड है, उसने जब पेपर आपके ऑनलाइन हुए तो ऑनलाइन जब पेपर हुए तब से इनको आपके एग्जाम में डालना शुरू कर दिया, क्योंकि ऑनलाइन एग्जाम से पहले सीबीएसई बोर्ड ने एक नोटिस निकाला था, उसमें कहा था कि जो अब हम पेपर का लेवल रहेगा वो आपका ज्यादातर समझ पर आधारित रहेगा। उसके लिए उन्होंने कुछ एग्जाम्पल निकाले थे और बताया था कि देखिए किस प्रकार का क्वेश्चन अब आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे उन्होंने वाइगोत्स्की से संबंधित एक क्वेश्चन ले लिया था, I think private speech के नाम से था वो, ठीक है, आ, नहीं इनर स्पीच के नाम से था। तो वहां पर यह नहीं पूछा कि इनर स्पीच मतलब किससे रिलेटेड है, वाइगोत्स्की से या किससे है, उन्होंने पूछा इनर स्पीच से रिलेटेड एक आपकी आ, मतलब एक परिकल्पना दी, एक क्वेश्चन दिया, एक एग्जाम्पल दिया और फिर वहां पूछा था कि ये कौन सी स्पीच आपकी आएगी। तो सीबीएसई का वहां पर यह मानना था कि जितना ये पेपर बच्चा समझ कर करेगा उतना ही ज्यादा उसके अच्छे नंबर आएंगे और आगे के लिए क्वालिफाई हो, हो जाएगा किसी भी एग्जाम में बैठने के लिए, जिससे वो यहाँ पर सरकारी टीचर बन सकता है, ठीक है। तो इसको देने का मकसद आपके एग्जाम में सिर्फ यही है। इसके अंदर आप लोग अगर कोई चीज रटोगे तो आपको रटने में नहीं आएगी। अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है, अगर आपकी सोच क्लियर है और किस प्रकार का आंसर आपको बच्चे के प्रति देना चाहिए, मुझे नहीं लगता आप लोग एक क्वेश्चन का भी आंसर यहां पर गलत दे पाओगे, ठीक है। तो आज की वीडियो के अंदर मैंने आपके CDP, EVS, maths, language, social science, science के भी मतलब कुछ क्वेश्चन डाले हुए हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन असर्शन और रीजन के आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। बड़ी महत्वपूर्ण क्लास है और भर भर के क्वेश्चन अब आपके एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है जी। गुड इवनिंग, मैं ठीक हूँ, I hope आप लोग सब ठीक होंगे, नहीं होंगे तो मैं कर दूंगा, ठीक है। <laughs> मैं कैसे करूंगा भाई, आप लोगों को डेली क्लासेस दे देकर। देखिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई, क्योंकि अभी क्या है, अभी एक संपूर्ण ईवीएस एनसीईआरटी बची है, इंग्लिश बची है और उसके अलावा संपूर्ण सोशल साइंस और साइंस की आपकी क्लास बची है, ठीक है। उसके अलावा सात तारीख को, सात जनवरी को आपकी सीडीपी की मैराथन क्लास होने वाली है, ठीक है, जिसका मैंने अभी थंबनेल भी लगा रखा है, तो आप लोग जाकर उसको अभी लाइक कर देना, तैयार रहना, नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। तो ठीक सात जनवरी को आठ बजे मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोग आ जाना, पूरी सीडीपी उसके अंदर मैं आपको कवर करा दूंगा। एक दो नंबर को छोड़ के आ, मुझे नहीं लगता कि आप कोई बच्चा उसको करने बाद शायद पच्चीस से कम नंबर लेकर आएगा, ठीक है। तो आप लोग ठीक आठ बजे मेरे यूट्यूब चैनल पर आ जाना। कल मैं जहां तक आपको एनसीईआरटी कराऊंगा, उसके अगले दिन सोशल साइंस और साइंस एक दिन मैं आपको करा दूंगा संपूर्ण के नाम से, क्योंकि सात तारीख को फिर मैराथन क्लास होनी है, ठीक है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ये कंटेंट आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर मिलता रहे फ्री में ही, ठीक है। और साथ ही शेयर कर देना यार वीडियो को, अपने दोस्त यारों के पास भी शेयर कर देना ताकि उनका भी एग्जाम पास हो जाए, ठीक है। चलो भाई, अब हम यहाँ पर शुरुआत कर लेते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलते हैं। आराम से क्वेश्चन पढ़ेंगे, यानी assertion पढ़ेंगे, फिर उसका देखेंगे ये तर्क इसके बारे में सही है या गलत है, आराम से उसके बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए भाई शुरुआत कर लेता हूं, ठीक है। सर आपके नाम से बहुत सारी क्लास चल रही है, मैं जानता हूँ बहुत सारे फेक चैनल मेरे नाम से बनते हैं, बच्चों को गलत नोट्स दे देते हैं, कोर्स दे देते हैं, ठीक है। तो उनके खिलाफ यार कार्रवाई होती है और ये बहुत सारे लोग ऐसे निकल कर आते हैं पूरे देश भर के अंदर, तो उनके ऊपर कार्रवाई होती जाएगी, ठीक है। हालांकि बहुतों के ऊपर हो रही है, लेकिन कुछ बहुत निकम्मे है, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं, हम अपने ऊपर ध्यान केंद्रित करते हैं। इसी यूट्यूब चैनल पर आप आना, ठीक है, कहीं फेक वगैरह के चक्कर में मत पड़ना, ठीक है। यहाँ पर बच जाएंगे लेकिन ऊपर वाला इन्हें जरूर, जरूर सजा देगा, ठीक है। देखिए पहले हम पढ़ते हैं यहाँ पर कथन, assertion पढ़ते हैं, इसको ध्यान से पढ़ा करो, जो assertion दिया हुआ है तो यही से आपकी चीजें क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो assertion को देखते हैं, assertion सही है गलत है, बस पहला इतना काम हमें करना है। चलो भाई, जो assertion यानी कथन दिया हुआ है वो ये दिया हुआ है कि जो कुमार होता है वो समुदाय से संबंधित बच्चे जो होते हैं वो संख्या संरक्षण यानी कि जो नंबर्स का कंजर्वेशन होता है उससे पहले द्रव्यमान का संरक्षण सीख जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। यानी द्रव्यमान के कंजर्वेशन को सीख जाते हैं नंबर के कंजर्वेशन से पहले। अब ये आपका जो assertion है क्या वो ठीक है या क्या गलत है, पहले तो इतनी चीज बता दो आप मुझे, ठीक है। पहले कमेंट बॉक्स में बताइए। देखिए अगर मैं बात करूं आपके पियाजे की बात करूं, अगर मैं आपके जीन पियाजे की बात करूं तो जीन पियाजे ने जो संख्याओं का कंजर्वेशन बच्चा करता है, मैथमेटिक्स के अंदर भी ये क्वेश्चन आपका आता है, ठीक है। तो आप लोग एक चीज को याद कर लेना, एन एल डब्ल्यू वी, इसको याद कर लेना। इससे बच्चा जो कंजर्वेशन करता है चीजों का किस प्रकार से करता है वो चीज आपको समझ में आ जाएगी। बच्चा जो सबसे पहले कंजर्वेशन करता है एन फोर नंबर, यानी कि बच्चा सबसे पहले संख्याओं का कंजर्वेशन करता है। और आपके सीटेट के एग्जाम में कई बार पूछा हुआ है कि जो संख्याएं होती है बच्चे की उसमें तार्किक क्षमता में वृद्धि करती है, बच्चा चीजों को आपस में रिलेट करता है, ठीक है। तो मैथमेटिक्स के अंदर एक क्वेश्चन कई बार सीटेट में पूछा गया है। तो सबसे पहले किसके बारे में कंजर्वेशन करता है बच्चा, नंबर यानी कि संख्याओं के बारे में कंजर्वेशन करना सीख जा, सीख जाता है, ठीक है, जो आपका बच्चा सीखता है इसके अंदर। उसके अलावा दूसरे नंबर पर एल फोर लेंथ, दूसरे नंबर पर बच्चा लेंथ का कंजर्वेशन करना सीखता है। तीसरे नंबर पर डब्ल्यू फोर वेट यानी कि वेट का कंजर्वेशन करना सीखता है। और लास्ट में वी, वी फोर आपका वॉल्यूम यानी कि वॉल्यूम का कंजर्वेशन करना यहां पर बच्चा सीख जाता है, ठीक है, वॉल्यूम का यानी कि द्रव्यमान का कंजर्वेशन करना सीख जाता है। अब देखिए यहां पर जो आपका क्वेश्चन दिया हुआ था वहां पर आपका क्वेश्चन ये है कि जो बच्चा होता है वो संख्या के संरक्षण से पहले द्रव्यमान का संरक्षण सीख जाता है, यानी इस नंबर के कंजर्वेशन से पहले बच्चा वॉल्यूम के कंजर्वेशन को सीख जाता है। अगर मैं जीन पियाजे के अकॉर्डिंग बात करूं तो यार गलत है, क्योंकि पियाजे कहते हैं पहले तो नंबर का कंजर्वेशन करना सीखता है, फिर लेंथ का, वेट का, फिर वॉल्यूम का सीखता है।
बट असर्शन हमें कह रहा है कि पहले बच्चा वॉल्यूम का करना सीखता है और उसके बाद नंबर का करना सीखता है, तो ये सही है गलत है? अरे गधो, क्वेश्चन पढ़ो यहाँ पर पूरा। कुमार समुदाय की बात हो रही है यहाँ पर, कुमार समुदाय की। जीन पियाजे ने जो अपनी चार स्टेज बताई थी, उन्होंने कहा था ये अपरिवर्तनशील होती है, इसमें कोई चेंज नहीं हो सकता। ये सभी बच्चों के लिए, जो सभी बच्चे नंबर्स का कंजर्वेशन करना सीखते हैं। लेकिन अगर किसी खास वर्ग की बात आ गई, जैसा आपने देखी यहाँ पर कुमार समुदाय की बात आ रही है, ठीक है, जो आपके बर्तन वगैरह बनाते हैं, तो जो कुमार समुदाय होता है वो नंबर से पहले वॉल्यूम के बारे में सीख जाते हैं। मिट्टी के घड़ों से अपना इस प्रकार से बर्तन बनाने शुरू कर दे कर देते हैं, गोल से उनकी चक्री चलती रहती है, तो वॉल्यूम के बारे में बच्चा पहले सीख जाता है। अगर मैं कुमार समुदाय की बात करूं, यहां पर बात आ गई आपके कुमार समुदाय की, अगर मैं कुमार समुदाय की बात कर रहा हूं और बच्चा नंबर से पहले वॉल्यूम का सीख रहा है, तो ये आपका असर्शन यानी कि कथन आपका ठीक है। आप लोग किसके साथ जा रहे हो यहां पर? आप लोग अलग अलग के साथ जा रहे हो, ठीक है। तो आप लोग समझ गए, पियाजे के अकॉर्डिंग आपका ये होना चाहिए नंबर कंजर्वेशन। लेकिन अगर कुमार समुदाय की बात आ गई तो भाई कुमार समुदाय सबसे पहले अपना वॉल्यूम का कंजर्वेशन सीखता है नंबर से पहले, ठीक है। तो कथन ठीक है। अब ये देखते हैं जो यहां पर तर्क या कारण यानी कि जो रीजन दिया हुआ है, आपको सिंपल सा एक बात समझनी है यहां पर कि जो भी असर्शन यानी कि कथन आपको दिया रहे और उससे रिलेटेड जो रीजन दिया रहता है, आपको ये देखना है कि वो इससे संबंधित है या नहीं है, ठीक है, बस इतना देखना है। अगर इससे संबंधित है तो सही व्याख्या कर देगा, अगर इससे संबंधित नहीं है तो सही व्याख्या नहीं करेगा। अगर ये खुद गलत है तो फिर आपका एक सही एक गलत है, अगर ये भी गलत है ये भी गलत है तो आपके दोनों गलत है। इस प्रकार के चार ऑप्शन आपके सीटेट के एग्जाम में आते हैं, ठीक है। I hope आप लोग समझ गए। अब हम देखते हैं इससे संबंधित है या नहीं है। अधिगम और जो विकास होता है, लर्निंग और डेवलपमेंट होता है, एक सामाजिक और सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में होता है, बिल्कुल होता है। देखिए यहां पर जैसे कुमार समुदाय से है कोई, यहां पर बच्चा कंजर्वेशन कर रहा है, तो यहां पर जो अधिगम कर रहा है, लर्निंग कर रहा है, किससे कर रहा है? वो अपनी फैमिली वालों से कर रहा है। मान लीजिए उसके पिताजी जो है इसी प्रकार के बर्तन बना रहे हैं, तो अधिगम उसी से कर रहा है और उसी से अपना विकास करता जा रहा है। तो एक सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश में करता है बच्चा, अपने समाज से अपनी संस्कृति से इंटरेक्ट करके बच्चा कर रहा है, तो हमारा ये आपका बिल्कुल ठीक है। तभी यहां पर कुमार समुदाय से जो आपका बच्चा था उसने पहले वॉल्यूम का कंजर्वेशन करना सीख लिया, तो दोनों सही है और आर इसकी सही व्याख्या करता है, तो आंसर इसमें आपका पहला सही हो जाएगा, ठीक है। समझ गया, मोए मोए तो हो गया <laughs> लेकिन पहला सही हो जाएगा। तो आपने देखा पहले आपको पियाजे का कंसेप्ट पता होनी चाहिए और पता होने से काम नहीं चलेगा, फिर आप ये देखोगे कि ये इसकी सही व्याख्या करता है, दोनों एक दूसरे से संबंधित है या नहीं है, ठीक है। तो इसलिए मैंने कहा इसमें रटने वाला काम नहीं है आपके सीटेट के एग्जाम में। सीबीएसई ने बहुत सोच समझकर मतलब आपके कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पर पेपर निकाला है। लिमिटेड से टॉपिक है, बस चीज आपको समझनी है। और आप लोग एक बात ध्यान दिया करो, जितनी चीजें मैं आपको लिखता हूं ना और जित उससे ज्यादा जो बोलकर आपको समझाता हूं वो ज्यादा महत्वपूर्ण होती है। वो आपने अगर समझ ली तो वो ज्यादातर एग्जाम में आपको हेल्प करेगी, ठीक है। अब देखिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, सामने स्क्रीन पर आ गया।
क्वेश्चन दिया हुआ है यहां पर आपके सामने, अभिकथन यानी assertion दिया हुआ है। क्या दिया है इस बार? कि शिक्षकों और साथियों जैसे अधिक जानकार अन्य लोगों के साथ बातचीत शिक्षार्थियों को उनकी समझ और कौशल विकसित करने में मदद करने के लिए आवश्यक समर्थन और मार्गदर्शन प्रदान कर सकती है। बिल्कुल ठीक बात है। जैसा आपके टीचर हो गए, आपसे ज्यादा टैलेंटेड लोग हो गए, आपसे ज्यादा नॉलेज रखने वाले लोग हो गए, तो आपकी हेल्प करेंगे या नहीं करेंगे? करेंगे आपकी हेल्प, ठीक है। इसमें ये मत कहना नहीं हेल्प नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये क्या काम करती है, ये आपका ठीक हो गया ना assertion, यहां पर जो अभिकथन है वो आपका ठीक है। अब हम देखेंगे जो यहां पर आपका तर्क दिया है, रीजन है, वो इससे संबंधित है या नहीं है। सामाजिक संपर्क सीखने और विकास का एक प्रमुख घटक है, बिल्कुल ठीक बात है। जैसे यहाँ पर टीचर या अपने से अधिक जानकार लोग, या अगर मैं शॉर्ट फॉर्म में कहूँ वाइगोत्स्की के M K O more knowledgeable other की बात हो रही है, और जो जो यहाँ पर वो स्कैफोल्डिंग देते हैं तो बच्चे के वो डेवलपमेंट को बढ़ाते हैं नहीं बढ़ाते? बिल्कुल बढ़ाते हैं। तो जो सामाजिक संपर्क होता है, जैसे आप लोग मेरे संपर्क में आए, ठीक है, तो मैं समाज का हिस्सा हूं, तो सीखने और विकास का एक प्रमुख घटक है, बिल्कुल ठीक घटक है। अगर मैं यहां पर क्लास नहीं देता तो क्या काम करते, ठीक है, इधर उधर घूम रहे होते, पता नहीं क्या पढ़ रहे होते क्या नहीं पढ़ रहे होते, ठीक है। तो ये क्या है आपका, दोनों ठीक है। अरे कहा गया ए और आर दोनों सही है और आर एक ही सही व्याख्या करता है। आप लोग यहां पर किसके साथ जा रहे हो? आप लोग यहां पर बी बी के साथ जा रहे हो, ठीक है। समझ गए आप लोग कैसा आपको करना है। थोड़ा सा आराम से पांच सेकंड एक्स्ट्रा दे देना assertion और रीजन वाले क्वेश्चन के ऊपर, लेकिन आराम से देना, आपका आंसर ठीक निकल जाएगा, ना कि बार बार वहां पर पढ़ो। अगला देखते अगला क्या है। देखिए अगला assertion यानी कथन आपको दिया हुआ है कि बच्चों को आरंभिक बाल्यावस्था यानी कि बात हो रही है यहां पर आपके अर्ली चाइल्डहुड की बात हो रही है। किसकी? अर्ली चाइल्डहुड की बात हो रही है। उसमें विकास और अधिगम हेतु प्यार, देखभाल और बहुत से अवसर प्रदान करनी चाहिए। देखिए यहां पर कोई सी भी अवस्था हो, हमें बच्चों को प्यार, देखभाल और बहुत से अपॉर्चुनिटी उसको यहां पर देनी चाहिए। और खासकर अगर बात आ गई अर्ली चाइल्डहुड की बात आ गई, जहां पर बच्चा आपका दो साल से लेकर सात साल तक का है, मैंने कहा ये आपके लिए सबसे संवेदनशील आपका टाइम पीरियड होता है बच्चे के लिए, ठीक है। सबसे संवेदनशील यानी कि सेंसिटिव टाइम पीरियड होता है बच्चे के लिए, क्योंकि यहां पर बच्चा इमिटेशन यानी कि अनुकरण करके सीखता है। जैसे अपनी मदर टंग, जो भाषा घर में बोली जाती है उसी भाषा को बच्चा यहाँ पर अपना सीख जाता है, ठीक है। गंदी भाषा बोलोगे गंदी भाषा बोलेगा, गलत व्यवहार करोगे गलत व्यवहार करेगा। तो इस स्टेज में या सभी स्टेज में आपको बच्चों को प्यार, देखभाल और बहुत से अवसर प्रदान करनी चाहिए। कथन हमारा यहां पर ठीक हो गया। अब देखते हैं तर्क जुड़ा हुआ है या नहीं। तर्क इसमें यह दिया है कि गंभीर रूप से वंचित जो बाल्यावस्था के परिणाम है उनको बाद के वर्ष में बदलना बहुत आसान होता है, ठीक है। देखिए आपके सीटेट के एग्जाम में ऑनलाइन शिफ्ट के अंदर एक टर्म आई थी आपकी क्रांतिक अवधि, यानी कि क्रिटिकल पीरियड आया था, ठीक है। क्या नाम आया था? क्रिटिकल पीरियड यानी कि क्रांतिक अवधि के नाम से एक आपकी टर्म आई थी जो आपके डेवलपमेंट के अंदर देखने को मिलती है। क्रांतिक अवधि का मतलब यह होता है कि अगर बच्चे के साथ बाल्यावस्था के दौरान यानी जब बच्चा छोटा होता है उसके साथ कोई दुर्घटना या किस प्रकार की ऐसी अनहोनी हो जाती है ना, तो पूरी जिंदगी भर उसके जो डेवलपमेंट होता है, लर्निंग होता है, उस पर वो प्रभाव डालती है। वो चीज धीरे धीरे करके कम तो होती जाती है, लेकिन बच्चा उसको जिंदगी भर भूलता नहीं है अगर बचपन में कोई ऐसी अनहोनी हो जाती है, ठीक है, या उसको किसी प्रकार से प्रताड़ित किया जाता है। तो यहां पर इसने दिया है कि अगर गंभीर रूप से वंचित बाल्यावस्था के परिणाम यानी छोटे बच्चे के साथ अगर कोई यहां पर दिक्कत परेशानी हो गई ना, तो बाद के वर्षों में बदलना बहुत आसान नहीं होता, बहुत मुश्किल होता है भाई आपका।
धीरे धीरे बदलती है आपकी, बहुत आसान नहीं होता, बहुत टाइम लगता है इसमें आपका। तो यहाँ पर आपका सिर्फ असर्शन ठीक है, कथन ठीक है, बट इसने तर्क यहाँ पर गलत दे दिया, तो ए सही है और आर गलत है। तो यहाँ पर आप लोग चले जाओगे थर्ड के साथ, और किसके साथ जा रहे हो, थर्ड के साथ यहाँ पर जा रहे हो, ठीक है। चलिए भाई आगे देखते हैं अगले के ऊपर, अगला कौन सा है आपके सामने। और आज असर्शन और रीजन करने के बाद आप लोग एग्जाम में देख लेना, आप लोग इसका आंसर कोई गलत नहीं करोगे, बस पांच सेकंड इन क्वेश्चन के ऊपर ज्यादा दे देना, समझ कर करना, ठीक है। देखो भाई अगला असर्शन आपके सामने, अभिकथन आपके सामने है कि शिक्षकों को सार्थक वातावरण बनाना चाहिए जिसमें सभी बच्चों की सक्रिय भागीदारी और एक्टिव पार्टिसिपेशन और एंगेजमेंट हो सके। बिल्कुल यही बात करनी चाहिए टीचर को, यही मैं आप लोगों के लिए करता हूं, ठीक है। अब इसमें कारण क्या दिया है, कारण दिया है कि सभी बच्चे आंतरिक रूप से सीखने के लिए प्रेरित होते हैं और सीखने में सक्षम होते हैं। बिल्कुल ठीक बात है, प्रत्येक बच्चे में सीखने की क्षमता होती है, बच्चा यहाँ पर चीजें सीखना चाहता है, बस सीखने के लिए उसको एनवायरमेंट अच्छा होना चाहिए, स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होना चाहिए, टीचर को अपने सब्जेक्ट पर कमांड अच्छी होनी चाहिए, अलग अलग प्रकार के मेथड्स का यूज होना चाहिए, अलग अलग प्रकार के अपने टीएलएम का यहाँ पर यूज करना चाहिए। तो बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि प्रत्येक बच्चा सीख सकता है, उसमें सीखने की क्षमता होती है। तो ए और आर दोनों सही है, परंतु आर एक ही सही व्याख्या है, कहा गया ए और आर सही है, सही इसकी व्याख्या है, तो आंसर इसमें आपका सेकंड हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो, सेकंड के साथ, थर्ड के साथ भी कुछ जा रहे हो, नहीं, सेकंड इसके अंदर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन आपके ये रहा, असर्शन यानी अभिकथन आपको दिया हुआ है कि चार वर्ष की रिया है वो लंबे और चौड़े दो बर्तन में एक ही समय में समान मात्रा में पानी डालते समय बर्तनों की ऊंचाई और चौड़ाई को एक ही समय में ध्यान में नहीं रख पाती है। एक तो बड़ा बर्तन हो गया, लंबा बर्तन हो गया, ये रहा, जैसा मान लीजिए कोई लंबा बर्तन है, ठीक है, इसके अंदर ये रहा पानी। एक आपका मान लीजिए चौड़ा बर्तन है, ठीक है, एक मान लीजिए चौड़ा बर्तन है, इसके अंदर आपका ये रहा पानी, ठीक है। अब यहां पर रिया जो होती है इस कंसेप्ट को समझ नहीं पा रही, इसकी लंबाई चौड़ाई को समझ नहीं पा रही, जबकि दोनों के अंदर पानी सेम है। अब यहां पर कारण ये दिया हुआ है, कारण क्या दिया है कि जीन पियाजे के अनुसार रिया संज्ञानात्मक विकास यानी जो इन्होंने कॉग्निटिव डेवलपमेंट का सिद्धांत दिया था, इसके पूर्व संक्रियात्मक चरण में है, यानी कि प्री ऑपरेशनल स्टेज के अंदर यहां पर रिया है, यानी जहां पर रिया है वो है आपकी दो साल से लेकर सात साल तक की आपकी रिया है यहां पर, ठीक है। देखिए प्री ऑपरेशनल स्टेज होती है जिसमें आपको सभी को पता है, बस एक सिंबॉलिक थॉट यहाँ पर बच्चे को आ जाती है, ठीक है। हालांकि एक दो चीज और बताई थी, वरना जितने भी ऑपरेशन होते हैं संक्रिया, चाहे आपका एनिमिज्म हो गया, चाहे आपका कंजर्वेशन हो गया, सेंट्रेशन हो गया, ये यहां पर बच्चा नहीं कर पाता। तो ये इस पूर्व संक्रियात्मक चरण में बिल्कुल ठीक बात है। इसी की वजह से चार वर्षीय रिया जो होती है इन दोनों के बीच में डिफरेंस नहीं कर पा रही है, तो दोनों सही है और आर एक ही सही व्याख्या करता है। आंसर आपका फर्स्ट यहां पर सही हो जाएगा। क्वेश्चन को आप लोग यहां पर समझे, क्वेश्चन का सिंपल सा मतलब है आपका पेडागोजिकल क्वेश्चन भी आएगा और आपका कंटेंट का भी क्वेश्चन आएगा। जैसे प्याज आ गया, कोई पेडागोजिकल क्वेश्चन आ गया, कुछ भी असर्शन और रीजन में एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है, ठीक है।
अगला देखते हैं, ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर अभिकथन यानी कि assertion आपके सामने दिया हुआ है कि किशोरों पर फ़िल्मों और विज्ञापनों का एक बड़ा प्रभाव पड़ता है, वह उनके व्यवहार व मूल्य भी उससे प्रभावित होते हैं। बिल्कुल ठीक बात है। देखिए यहाँ पर तो बात हो रही है किशोरों की बात हो रही है। आपके ध्यान में एक मूवी आई थी ना, जैसे आपकी तेरे नाम आई थी, या अभी जैसे एक मूवी आई है एनिमल, तो एनिमल मूवी देखने के बाद कुछ लोग एनिमल बन गए, ठीक है, उन्हें लगा हम भी रणबीर कपूर है, हम भी बदला लेंगे पापा का, पापा को किसी ने डांटा होगा तो, ठीक है। तो मूवी का ये जो प्रभाव पड़ता है किशोरों पर या बच्चे का भी, बच्चे के ऊपर जो प्रभाव पड़ता है ना, वो उसके सोसाइटी से जरूर पड़ता है। तो एक आपके सामने एल्बर्ट बंडूरा थे, तो एल्बर्ट बंडूरा ने एक सिद्धांत दिया था, उस सिद्धांत का नाम था आपका सामाजिक अधिगम सिद्धांत, ठीक है। अब सीटेट वाले इससे नाराज रहते हैं, इसको एग्जाम में नहीं देते, कभी-कभी आपके एग्जाम में एक दो बारी देखने को मिला है, ठीक है। तो सामाजिक अधिगम सिद्धांत यानी कि सोशल लर्निंग थ्योरी, कि जो बच्चा होता है वो अपने समाज से अधिगम करके सीखता है, ये बात अपने बंडूरा ने बताई थी। जैसे उन्होंने एक एग्जाम्पल करा था, बेबोडोल पर करा था। एक बच्ची जो होती है तो उस बच्चे को पहले तीन मूवी दिखाई जाती है। एक मूवी उस पर उसको प्यार की दिखाई जाती है, तो जब प्यार की दिखाई जाती है वो अपनी डोल से प्यार करनी शुरू कर देती है। एक मूवी उसे जो है उसके ऊपर दिखाई जाती है, एक प्यार के ऊपर, एक हिंसा के ऊपर उसको दिखाई जाती है, तो जो बेबी डोल होती है वो उससे हिंसा करती है, मतलब उस डोल की गर्दन तोड़ देती है। एक मूवी उसको दिखाई जाती थी रीति रिवाजों से संबंधित, व्यवहारों से संबंधित, तो वैसा व्यवहार उसके सामने करना शुरू कर देती है। जैसा मूवी के अंदर देखा वैसे बच्ची ने व्यवहार करा डोल के ऊपर, गुड़िया के ऊपर आपका, ठीक है। तो यहाँ पर क्या चीज देखो देखने को मिली कि बच्चे ने अपने समाज से अधिगम करा, मूवी से करा, फैमिली से करा, ठीक है, तो समाज से अपना व्यवहार करके सीखता है। ये बात आप लोग समझ गए। इन्होंने जो सीखने के स्टेप भी देते, चार स्टेप दिए थे कि अटेंशन, रिटेंशन, रिप्रोडक्शन और आपका मोटिवेशन, ठीक है, जो एक बार सीटेट के एग्जाम में पूछा गया है। तो बिल्कुल प्रभाव पड़ता है, ठीक है। छोटे बच्चे क्या, किशोर जो हो गए उनका भी पूरा प्रभाव पड़ता है। आजकल बच्चे रील देख के सोचते हैं हमें भी बदमाश बनना है, ठीक है। <laughs> तो अब इसमें तर्क यह दिया है कि जो मीडिया होती है वो किशोरों के सामाजिकरण की एक शक्तिशाली द्वितीयक संस्था यानी कि सेकेंडरी एजेंसी होती है। बिल्कुल ठीक बात है। सोशलाइजेशन की प्राइमरी एजेंसी उसकी फैमिली होती है, आस पड़ोस का माहौल हो गया, और सेकेंडरी एजेंसी के अंदर यहां पर दिया हुआ है मीडिया, तो मीडिया उसकी सेकेंडरी एजेंसी है जहां पर बच्चा सीखता है। जैसे मीडिया के अंदर आपका यूट्यूब आ जाएगा, मूवी आ जाएगी, जो बंडूरा ने अपनी बेबी डोल के ऊपर एक्सपेरिमेंट करा, तो ए और आर दोनों सही है और ए इसकी आर की सही व्याख्या करता है, तो आंसर यहां पर आपका पहला सही हो जाएगा। बिल्कुल ठीक आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है। चलिए भाई देखते हैं, आगे देखते हैं अगला कौन सा है। अगला आपके सामने दिया हुआ है assertion. क्या दिया है assertion कथन कि विद्यार्थियों द्वारा की गई जो गलतियां और त्रुटियां होती है वह शिक्षकों व विद्यार्थियों की असफलता को दर्शाती है। देखिए अब ये क्या स्टेटमेंट ठीक है? नहीं, स्टेटमेंट ठीक नहीं है। इसके बारे में एनसीएफ में भी बात की गई है, आप लोग नीति अभी पढ़ोगे उसके अंदर बात की गई है कि अगर बच्चा गलती करता है किसी प्रकार की, और देखिए सीखने में हर कोई गलती करता है, दुनिया के अंदर कोई आदमी ऐसा नहीं है कि अगर वो सीखेगा और सीखने के दौरान गलती ना करे, तो आपको सीखने के दौरान जो गलतियां होती है इनको बड़ा क्या मानना है, इनको बड़ा महत्वपूर्ण मानना है, गलतियों को बड़ा महत्वपूर्ण मानना है। ये टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का एक हिस्सा होती है। लेकिन हमारे साथ ऐसा नहीं होता था, हमें हमने जैसी गलती करी तो टीचर क्या काम करता था, सीधा आके अपना हाथ खड़े करवा दिए, मुंह पर थप्पड़ लगवा दिया, ठीक है, पनिशमेंट देता था। तो आज की डेट के अंदर आप बच्चों को पनिशमेंट नहीं दे सकते। आपको तो सीध, सीधा सा सिंपल है, अगर बच्चे ने गलती करी, अरे बेटा तूने गलती करी, अच्छा यहाँ पर गलती करी है, ठीक है कोई बात नहीं, इसको ऐसे कर सकते हैं, इसको इस माध्यम से कर सकते हैं। ऐसा किया है किसी के साथ? किसी ने नहीं करा होगा। क्या किया होगा, सभी ने थप्पड़ पेले होंगे सभी में के अंदर, ठीक है। तो आपको क्या काम करना है, ये असफलता को नहीं दर्शाती, ये सफलता की सीखने के अंदर जो मार्ग होता है उसमें आपकी हेल्प करती है, यानी सफलता को और अग्रसर करती है आपको, ठीक है। अब इसमें तर्क ये दिया है कि बच्चों में, तो ये तो आपका गलत हो गया, असर्शन तो गलत हो गया, बच्चों में खुद से सोचने की क्षमता नहीं होती है। क्या कह रहा है ये भाई, ये कह रहा है कि आप लोगों के अंदर दिमाग नहीं है, क्योंकि आप लोग बच्चे हो तो आपके अंदर बुद्धि नहीं है, दिमाग नहीं है, दिमाग से पैदल हो आप लोग, ये कहने का इसका मतलब है। तथा उनके सीखने को सुनिश्चित करने के लिए उन्हें लगातार निर्देश देने पड़ते हैं। ये कह रहा है मैं बार बार आपको निर्देश दे रहा हूं, आप में बुद्धि नाम की चीज नहीं है, बेवकूफ हो, गधे हो, इसके कहने का मतलब ये है। तो क्या ये वाली बात ठीक कह रहा है? बताओ कौन बच्चा कहेगा ये तर्क यहाँ पर ठीक है? तो मुझे तो नहीं लग रहा यार कोई अपने बच्चों को ऐसी बात बोल जाए, गधा बेवकूफ, इस तरीके से बोल रहा है तुम लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी गलत है, तो दोनों गलत है, ए और आर दोनों गलत है। आंसर यहाँ पर आपका फोर्थ सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो? फोर्थ के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक है, आप लोग यहाँ पर जा रहे हो, ठीक है। ऐसे नहीं बोलते बच्चों को, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला आपके सामने असर्शन क्या आ गया उसके ऊपर नजर डालते हैं। अब ये असर्शन आपके सामने है कि बच्चों के विकास के मार्ग व प्रगति का सटीकता से पूर्वानुमान नहीं लगाया जा सकता है। अब देखो सिंपल सी बात आ गई आपके डेवलपमेंट के बारे में, तो डेवलपमेंट को यानी विकास का पूर्वानुमान लगाया जा सकता है, डेवलपमेंट को प्रिडिक्ट किया जा सकता है। मान लीजिए अगर मैं किसी के शारीरिक विकास यानी कि फिजिकल डेवलपमेंट की बात करूं, अगर कोई यहां पर अच्छे खासा खा पी रहा है, नींद अच्छी ले रहा है, वर्कआउट अच्छी कर रहा है, तो उसका शारीरिक विकास होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा, उसकी बॉडी बन जाएगी, डोले सोले बन जाएंगे, तो हम लोग उसका पूर्वानुमान लगा सकते हैं ना। बट यार सटीकता से थोड़ी लगा सकते हैं कि यार इसका डोला कितना सत्रह अट्ठारह इंच का बनेगा, इसकी बॉडी कितनी तगड़ी बनेगी, पूर्वानुमान लगा सकते हैं कि इसकी बॉडी बन जाएगी, बट सटीकता से हम लोग नहीं लगा सकते। तो ये आपका असर्शन गलत हो गया। अब इसमें यहां पर तर्क दिया हुआ है कि आपका अनुवांशिकता व पर्यावरणीय जो कारक होते हैं, सटीकता से पूर्वानुमान, अच्छा हाँ नहीं लगाया सकता, ये आपका ठीक है भाई, सटीकता से पूर्वानुमान नहीं लगाया जा सकता है, ठीक है। अनुवांशिकता व पर्यावरणीय कारकों के अनूठा संयोजन बच्चों में अलग अलग बदलाव का मार्ग तय करता है। बिल्कुल ठीक बात है। देखिए जब डेवलपमेंट की बात आ जाती है तो हेरिडिटी और एनवायरनमेंट आप सभी को पता है, इन दोनों की परस्पर प्रक्रियाओं का ही परिणाम क्या होता है, बच्चे का विकास होता है, और इन दोनों की वजह से ही बच्चों के बीच में क्या देखने को मिलती है, व्यक्तिगत विभिन्नताएं देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये आपका ठीक कह रहा है और इसकी सही प्रकार से व्याख्या भी कर रहा है, तो आंसर आपका फर्स्ट यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है। ये बात आप लोग समझ गए।
आगे देखते हैं, अगला आपके सामने assertion और रीजन ये रहा। assertion आपको दिया हुआ है कि जो रूमी है वो 18 महीने में दो शब्दों का उच्चारण कर सकती थी, ठीक है, जबकि पूजा ने 24 महीनों में ऐसा किया था, ठीक है, इसलिए पूजा का विकास पक्के तौर पर निलंबित है। अब देखिए यहां पर इनके विकास की बात हो रही है, यानी कि भाषा के विकास की बात हो रही है। अब देखो एक तरीके से तो रूमी का भी नहीं हुआ, क्योंकि 18 महीने में दो शब्दों का उच्चारण कर रही है, जबकि जो बच्चा एक साल का होता है तो दो से तीन शब्दों का भंडार उसके पास आ जाता है। जब बच्चा दो साल का होता है तो सौ शब्दों का भंडार उसके पास आ जाता है। डेढ़ साल में तो टेलीग्राफिक स्पीच आ जाती है, जो बच्चा दो तीन सेंटेंस को बोलकर और दो, दो तीन शब्दों को मिलाकर सेंटेंस बोलना शुरू कर देता है। तो हालांकि रूमी भी पीछे चल रही है, लेकिन रूमी से भी पीछे चल रही है पूजा। पूजा ने चौबीस महीने में मतलब ये आपके दो तीन शब्द सीखे, जबकि बच्चे के पास सौ शब्दों का भंडार आ जाता है। तो ये इसमें कहा हुआ है कि इसलिए पूजा का विकास पक्के तौर पर निलंबित है। गलत। देखिए कोई बच्चा कब सीख सकता है, कम उम्र में सीख सीख सकता है, कोई ज्यादा उम्र में सीख सकता है, कोई कम अपने शब्द सीख सकता है, कोई उसके बाद ज्यादा सीख सकता है। तो हर किसी में सीखने की जो क्षमता होती है, एबिलिटीज होती है, वो सब अलग अलग होती है, ठीक है। तो ये इसका पूजा का विकास पक्के तौर पर निलंबित है, गलत, ऐसा गलत है। क्या पता उसके बाद बच्चा जो होता है, पूजा होती है, उसको अच्छा एनवायरनमेंट मिल जाए और वो ज्यादा सीख जाए, ठीक है। अब इसमें दिया हुआ है कि विकासात्मक प्रतिमान यानी कि जो डेवलपमेंट माइलस्टोन होते हैं, प्रत्येक आपकी विकास की जो अवस्था होती है उससे होकर जो बच्चा गुजरता है, हम लोग उसमें देखते हैं कि भाई आपका शैशवावस्था में किस प्रकार से विकास हो रहा है, किशोरावस्था में कैसा हो रहा है, बाल्यावस्था में आपका कैसा हो रहा है। तो अगर डेवलपमेंट माइलस्टोन बच्चे के लिए निर्धारित लक्ष्यों की उपलब्धि के लिए सटीक आयु की सही भविष्यवाणी कर सकता है, यार सटीक तो कर ही नहीं सकता। हम ये देख सकते हैं कि आपके डेवलपमेंट माइलस्टोन के अंदर किस बच्चा आपका शैशवावस्था के अंदर किस पर, कितना डेवलपमेंट हुआ, किस प्रकार से कर रहा है, कितने होने की संभावना है, बट सटीक रूप से हम नहीं कर सकते। तो दोनों ही आपके क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। ए और आर दोनों यहां पर गलत है, तो आंसर डी डी यहां पर आपका हो जाएगा। आप लोग यहां पर डी डी के साथ जाओगे, ठीक है। रजनी आपका गलत है, ए नहीं होगा। प्रियंका का भी यहां पर गलत है, डी डी आंसर यहां पर आपका सही होगा, जो चौथा आंसर आपका है, ठीक है। अगला यहां पर दिया हुआ है, ये रहा आपके सामने, ये दिया हुआ है अभिकथन यानी कि assertion आपको दिया हुआ है कि विद्यालय को अधिगम के संवेगात्मक पहलू यानी कि जो उनका इमोशनल साइड जो होती है, ठीक है, उस इमोशनल साइड को अनदेखा कर देना चाहिए। देखिए पहले तो मैंने आपको बताया हुआ है स्कूल और जो आपका टीचर है उसको बच्चे या बच्चे से जुड़ी भी किसी भी चीज को इग्नोर नहीं करना। अब यहां पर इमोशनल साइड को इग्नोर कर देने की बात आ गई। जैसे मान लीजिए आप लोगों की अभी घर के अंदर किसी की पिटाई हुई है, किसी के घर वालों ने तबीयत से तोड़ दिया, और मैं उसको क्या काम करूंगा, कोई बात नहीं, ऐसे तो रोज पिट लिया करो, इसके ऊपर ध्यान मत दिया करो, पढ़ाई के अंदर अपना मन लगाओ, ठीक है। अब वहां पर आप लोग रो रहे हो, पता चला आपकी पिटाई इसलिए हुई है कि क्या पता कोई बात होगी घर के अंदर, पैसों की कमी होगी, क्या पता कोई आपको छोड़कर चला गया, उसकी याद में आप लोग बैठे हुए थे, तभी घर वालों ने पिटाई शुरू कर दी, जा जाके सचिन सर की क्लास देख ले तो यहाँ पर पड़ा पड़ा होकर रो रहा है या रो रही है, ठीक है। तो अगर आप इमोशनली रूप से परेशान हो तो क्या आपका लर्निंग में मन करेगा? कुछ मन नहीं करेगा सीखने का, बस पूरे टाइम पड़े रहे उसकी यादों में खोए रहे या घर वालों से बचते रहे, ठीक है। तो आपको बच्चे से जुड़े संवेगात्मक पहलू या किसी भी पहलू को अनदेखा कर देना चाहिए, कभी भी अनदेखा नहीं करना चाहिए, तो आपका गलत है, ठीक है। तो अनदेखा करना चाहिए नहीं करना चाहिए? नहीं करना चाहिए। अब इसमें तर्क ये दिया है कि जो संवेग और संज्ञान है, जो आपके सीडीपी के सिलेबस में सिलेबस में दिया हुआ है कॉग्निशन एंड इमोशन के बारे में, एक दूसरे से संबंधित नहीं है। देखिए कॉग्निशन और इमोशन दोनों क्या होते हैं, एक दूसरे से संबंधित होते हैं। इमोशन जैसे मान लीजिए गुस्सा आना, प्यार होना, ठीक है, खुशी होना, ये सब हमारे अंदर भगवान ने इमोशन दिए हुए हैं। अब यहाँ पर कौन से इमोशन को किस जगह पर प्रेजेंट करना है वो आपको कॉग्निशन ही तो बताएगा, आपका दिमाग ही तो बताएगा। मान लीजिए अभी शादी का सीजन है और शादी के सीजन में वहां जाकर आप लोग जैसी स्टेज पर गए दूल्हे दुल्हन के साथ मिलने के लिए और बहुत तेज तेज से रोना शुरू कर दिया, पूरी पब्लिक आपको देखेगी क्या हुआ, वो कहेगा कि मैं तो अपने इमोशन को व्यक्त कर रहा हूं। वो कहेंगे तो गधे यहाँ पे हंसना, पर्सन हो यहाँ पर, ये रोने वाले इमोशन यहाँ पर क्यों दिखा दिए। और मान लीजिए किसी की डेथ में चले गए और डेथ में जा जाकर खूब हंसना शुरू कर दिया, तो फिर तोड़ेंगे उसके घर वाले कि यहाँ पर आके तू हंस क्यों रहा है, यहाँ पर रोना चाहिए। तो ये आपका कॉग्निशन बताता है, आपका दिमाग बताता है, आपका संज्ञानात्मक विकास बताता है कि आपको किस जगह पर किस इमोशन को प्रेजेंट करना है। तो एक दूसरे से संबंधित नहीं है, गलत, ये एक दूसरे से संबंधित होते हैं। तो यहां पर आपके दोनों ही गलत है, यानी कि ए और आर दोनों गलत है। तो आंसर यहां पर आपका फोर्थ यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक आप लोग जा रहे हो, डीडी के साथ जा रहे हो, ठीक है। अगला देखते हैं भाई, अगला सामने आपकी क्या दिया हुआ है, अभिकथन यानी कि assertion आपके सामने दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है कि विद्यालय आने से पूर्व जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें अपने परिवेश की समझ बनाने के सहज सिद्धांत मौजूद होते हैं। देखिए पहले जो छोटा बच्चा होता था तो छोटे बच्चों को पहले खाली बर्तन, ब्लैंक पेपर के समान माना जाता था, ठीक है, तो इसको कहा जाता खाली बर्तन के समान माना जाता था या ब्लैंक पेपर के समान माना जाता था, ठीक है। या मान लीजिए ये आपका खाली बर्तन है, इस खाली बर्तन के समान माना जाता था, ठीक है। एक टर्म दी थी जो उन लोगों ने टेबुलर रासा करके दी थी कि ये खाली बर्तन है। जैसे जैसे टीचर अपना ज्ञान इसके अंदर भरता जाएगा, देता जाएगा, ये खाली बर्तन यहां पर भरता जाएगा, ये कोरा कागज यहां पर भरता जाएगा, जैसे जैसे टीचर अपना ज्ञान देता जाएगा। तो पहले की थी आपके व्यवहारवादी इस प्रकार से सोचते थे, लेकिन अब आपका रचनावाद चलता है, कंस्ट्रक्टिविज्म चलता है। ये थ्योरी अब आपकी गलत हो चुकी है। अब कौन सी थ्योरी है? अब ये सिंपल सा आपका स्कूल कहता है आपके साइकोलॉजी का कि बच्चा जो होता है ना वो खाली बर्तन के समान नहीं है। बच्चा जब स्कूल के अंदर आता है तो स्कूल में बच्चा अपनी मातृभाषा लेकर आता है, जो बच्चा अपना जन्म के बाद से आपको पता है सीखना शुरू कर देता है। बच्चा स्कूल में अपने छोटे मोटे अनुभव लेकर आता है, बच्चा स्कूल में अपने मिसकंसेप्शन लेकर आता है, बच्चा स्कूल में जीवन के प्रति दृष्टिकोण लेकर आता है। इन सभी पूंजियों से लैस होकर बच्चा स्कूल के अंदर आता है। तो यहाँ पर सहज सिद्धांत मौजूद होते हैं, बिल्कुल ठीक, छोटे बच्चे के सहज सिद्धांत मौजूद होते हैं, ठीक है। आप लोग जो बड़े वाले बच्चे हो, आप लोग भी जब तैयारी करने आए हो तो इससे पहले मेरी क्लास देख लेते हो, मैराथन देख लेते हो, थोड़ा बहुत अपने को, उसमें कोर्स के अंदर पढ़ जाते हो जो आपका कॉलेज के अंदर पढ़ाया जाता है, तो आप लोग भी अपनी पूंजी से लैस होकर आते हो, छोटी छोटी जानकारियों के साथ आते हो, ठीक है। तो छोटा बच्चा चाहे हमारे वाले बड़े बच्चे सहज सिद्धांत के साथ मौजूद होते हैं, तो assertion यहां पर आपका ठीक है। अब देखते हैं तर्क क्या इससे संबंधित है या नहीं है। इस प्रकार की जो समझ होती है जो बच्चा लेकर आता है वो पूरी तरीके से अतार्किक है, यानी बच्चे की समझ को अतार्किक बता दिया, नहीं बच्चे की समझ तार्किक है।
लॉजिकल है, तभी तो बच्चे को थोड़े बहुत यहाँ पर आपके मिसकंसेप्शन है, थोड़े बहुत अनुभव है और इसकी अनदेखी करनी चाहिए। दुनिया के अंदर किसी के अंदर इतनी ताकत नहीं है, चाहे आपका टीचर हो, प्रिंसिपल हो, मंत्री हो, संतरी हो, एक्स वाई जेड कोई भी हो, जो बच्चे बच्चे से जुड़ी हुई किसी भी चीज को इग्नोर कर दे, ठीक है। अगर इसने इग्नोर करेगा तो हम इसको इग्नोर कर देंगे। तो ए सही है, आर गलत है, ए सही है लेकिन आर गलत है। आंसर आपका यहाँ पर थर्ड सही हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर थर्ड के साथ जा रहे हो, वेरी गुड, ठीक है। चलिए भैया आगे देखते हैं अगला कौन सा है। चालीस हजार की ओर हम लोग बढ़ने वाले हैं, तो भाई वीडियो को शेयर करते रहना और सात दिसंबर को तो जरूर अपने दोस्त यारों के पास शेयर कर देना। अपनी इज्जत आप लोगों के हाथ में, एक लाख का टारगेट लेकर चल रहे लाइव का, तो शेयर कर देना सभी दोस्त यारों के पास। टाइमर मैंने लगाया हुआ है, ठीक है, बेइज्जती मत करवा देना भाई आपका, ठीक है। <laughs> अगला देखते हैं आपके सामने अभिकथन यानी कि assertion, सात जनवरी को आठ दिसंबर, ठीक है, याद रखना डेट। assertion आपके सामने दिया हुआ है कि विद्यालयों को केवल सीखी गई सामग्री के पुनरुत्पादन पर जोर देना चाहिए, यानी जो बच्चों को हम स्कूल के अंदर सिखा रहे हैं सिर्फ उन्हीं के रिप्रोडक्शन पर बल देना चाहिए। हमने बच्चों को स्कूल में जोड़ घटा सिखाई कि बेटा चलो यही सीख कर लाओ, इससे जुड़ी हुई कोई क्रिएटिविटी मत करना, तो सिर्फ इसी पर बल देना चाहिए या व्यापक रूप से बच्चों को यहाँ पर बल देना चाहिए, उसको मौके देने चाहिए, डिस्कवरी मेथड का यूज करना चाहिए। तो इस पर जोर देना नहीं चाहिए, ठीक है, कि केवल स्कूल में सीखी सिखाई का, क्योंकि बच्चा स्कूल में औपचारिक रूप से सीखता है लेकिन बच्चा अनौपचारिक रूप से अपने घर परिवार के अंदर अपने आस पड़ोस के माहौल से भी सीखता है, ठीक है। अब इसमें तर्क ये दिया है, तर्क क्या देंगे, यही गलत हो गया। अब सीधा ही देखना है कि आपका ये सही है गलत है, बस तर्क वर्क तो यहां पर खत्म हो गया जब हमारा assertion ही खत्म हो गया। स्मृति यानी जो मेमोरी होती है ना तो रचनात्मक होती है और ना ही निर्वचनात्मक होती है। गलत भाई आपका, भाई जो मेमोरी है, ठीक है। अब देखो वैसे ये इससे जुड़ा हुआ है आपका, ठीक है, क्योंकि यहां पर दिया हुआ है कि सिर्फ सीखी गई सामग्री के पुनरुत्पादन पर बल देना चाहिए। अब यहां पर गलत के अंदर देखो इसने क्या हुआ है कि स्मृति ना तो रचनात्मक होती है और ना ही निर, निर्वचनात्मक होती है, यानी ये गलत है और गलत की व्याख्या कर रहा है। मतलब अगर एक और फिफ्थ ऑप्शन हो जाता तो यहां पर सही हो जाता। मेमोरी भाई रचनात्मक होती है, तभी तो हम कहते हैं कि बच्चों को सिर्फ जो का तो मत पढ़ाओ, रोट लर्निंग मत कराओ, सीखने के ज्यादा से ज्यादा उसको आपके मौके देने चाहिए, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर किसके साथ चले जाओगे, बिल्कुल ठीक जा रहे हो, ये दोनों ही आपके गलत है। अगर पांचों ऑप्शन हो जाता ना जो मैंने आपको बताया कि गलत है और गलत की सही व्याख्या कर रहा है, तो फिर आपका ये आपका ऑप्शन बदल जाता है, ठीक है। अगला देखते हैं, नेक्स्ट आपके सामने assertion आ गया, उसके ऊपर भाई हम लोग नजर डाल लेते हैं। assertion आपके सामने दिया हुआ है, एक अध्यापक द्वारा विद्यार्थियों को संप्रत्यय यानी कंसेप्ट की समझ पाने के लिए अधिगम करने हेतु अभिप्रेरित यानी कि मोटिवेशन करना चाहिए, मोटिवेशन उसको देना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है। आप लोगों के जैसे मैं यहाँ पर assertion और रीजन बता रहा हूँ कि भाई किस प्रकार से करते हैं, क्यों बच्चा इनके अंदर फंसता है, बड़े आसान होते हैं, बस आपको कंसेप्ट पता होनी चाहिए और पेडागोजिकल अप्रोच पता होनी चाहिए कि कैसे बच्चों का आंसर आपको देना है। तो इस कंसेप्ट के प्रति मैं आपको मोटिवेट कर रहा हूँ कि कोई बड़ी बात नहीं है, थोड़ा सा बस चार पांच सेकंड एक्स्ट्रा देकर इन क्वेश्चन के ऊपर आप इजीली इसका आंसर निकाल दोगे, घबराने की जरूरत नहीं है, पूरे नंबर आएंगे इन क्वेश्चन के अंदर और ये क्वेश्चन भर भर के आते हैं। तो मैं सही कह रहा हूं या गलत कह रहा हूं? सही कह रहा हूं ना, आपको मोटिवेट कर रहा हूं और ऐसे करना चाहिए। अब इसमें तर्क दिया है, तर्क क्या दिया है कि जो अधिगम होता है, जो लर्निंग होता है, अधिक प्रभावी और अर्थपूर्ण होता है अगर वो महारत उन्मुखी हो, ठीक है, यानी कि आपका कैसा हो, वो आपका हो मास्टर ओरिएंटेड हो, ठीक है। देखिए जो आप लोगों का एक आपने सुना होगा परफॉर्मेंस ओरिएंटेड सुना होगा, ठीक है, एक फेलियर अवॉइडेंस ओरिएंटेशन सुना होगा, एक मास्टरी ओरिएंटेड होता है। यानी किसी सब्जेक्ट में, किसी कंसेप्ट में अगर आप लोग यहाँ पर मास्टरी कर लो, ठीक है, तो अधिगम आपका और भी प्रभावशाली यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है, ये बात आप लोग समझ गए। तो इसलिए हमें बच्चों को यहाँ पर मोटिवेट उसको करना चाहिए। तो आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल ठीक, आप लोग जा रहे हो कि दोनों सही है, इसकी सही प्रकार की व्याख्या कर रहा है, फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अगर मैं यहां पर कहूं कि महारत उन्मुखी की जगह अगर यहां पर आपके सामने प्रदर्शन उन्मुखी आ जाता, अगर आपके सामने एग्जामिनर ने प्रदर्शन उन्मुखी यानी कि परफॉर्मेंस ओरिएंटेड दिया रहता, अब मुझे बताओ क्या ये ये इसकी सही प्रकार दोनों ठीक है और इसकी सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है या नहीं कर रहा, क्योंकि ये तो आपको पता है तो ठीक है, ये बताओ क्या ये गलत है या ये आपकी सही प्रकार से इसकी व्याख्या कर रहा है, ये बताओ गलत है सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है, कमेंट बॉक्स में आंसर दो, ठीक है। चलिए अगला आपके सामने आ गया, अगला दिया हुआ है अभिकथन यानी कि assertion दिया हुआ है। एक अध्यापिका को कक्षा में विभिन्न प्रकार की पठन सामग्री प्रदान करने के लिए एक प्रिंट समृद्ध वातावरण सृजित करना चाहिए। ये क्वेश्चन ज्यादातर आपके लैंग्वेज के अंदर पूछा जाता है, सीडीपी के अंदर भी आएगा लेकिन लैंग्वेज के अंदर आता है। और मैं आज assertion और रीजन के क्वेश्चन आपको सभी सब्जेक्ट में जो आते हैं कुछ कुछ क्वेश्चन वो भी आपको करवाऊंगा, ठीक है, लास्ट तक आपको देखने को मिलेंगे सोशल साइंस, साइंस या लैंग्वेज के भी। अब देखिए प्रिंट समृद्ध वातावरण की बात हो रही है, यानी कि प्रिंट प्रिंट रिच एनवायरमेंट की बात हो रही है, एक ऐसा एनवायरमेंट जहां पर आपको भाषा बिखरी हुई देखने को मिल रही है। लेकिन इसमें बात करिए क्लास के अंदर प्रिंट रिच एनवायरनमेंट। देखिए क्लास के अंदर आपको क्या देखने को मिल रही है, क्लास के अंदर आप लोगों को क्वेश्चन दिख रहा है, भाषा देखने को मिल रही है, आप लोग यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हो तो नीचे सब्सक्राइब का बटन आ रखा होगा, उसके अलावा आप लोगों के नीचे एक दो चैनल और आ रखे होंगे, तो आपको अलग अलग प्रकार की भाषाओं के अंदर कुछ आपके सामने नॉलेज दे रखी होगी। तो बिल्कुल ठीक बात है, क्लासरूम में आप ये सभी चीज देख रहे हो, जैसे क्लास में स्मार्ट बोर्ड हो गया, पोस्टर हो गया, ठीक है, या चार्ट वार्ट लगा दिए, ये क्लास में प्रिंट समृद्ध वातावरण देना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, क्योंकि इसके माध्यम से बच्चा बहुत अच्छी प्रकार से सीखता है। तो ये आपका क्या हो गया, ठीक हो गया। अब इसमें तर्क ये दिया है कि जो भाषा का विकास होता है वो वातावरणीय कारकों से प्रभावित नहीं होता है। गलत, वो वातावरणीय कारकों से प्रभावित होता है भाषा का विकास। मान लीजिए घर के अंदर अच्छी भाषा बोल रहा है बच्चा कि मम्मी जी प्लीज कृपया मुझे पानी दीजिए, मुझे प्यास बहुत लगी है, और दूसरी तरफ घर के अंदर क्या बोल रहा है, अरे माँ जल्दी आ जा, जल्दी जल्दी पानी दे दे, कहाँ मर गई माँ जो है। <laughs> अगर इस प्रकार से बोल रहा है तो क्या होगा, बच्चा भी उसको कॉपी करेगा, ठीक है, अच्छा वाला बुरे वाले को, बुरे वाला अच्छे वाले को, तभी उसकी माँ आएगी कि इतना बड़ा हो गया तो ऐसा कह रहा है, कहा होगी वो होगी, ठीक है, देखना दूसरा कह रहा है अपनी माँ के लिए ऐसे शब्द कह रहा है, तू मेरे लिए ऐसा कह रहा है। तो भाषा का बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। जैसे मान लीजिए आप घर के अंदर हो और घर के बाहर कोई गाली गलौज कर रहे हैं बढ़िया तरीके से, तो बच्चा भी उनको कॉपी कर लेता है, इमिटेशन, ठीक है। तो ऐसी सोसाइटी से दूर रखना चाहिए। तो भाषा विकास वातावरणीय कारक, वातावरण के अंदर कारक, फैमिली के अंदर, आस पड़ोस के अंदर हो गए, मोहल्ले के लोग हो गए, रिश्तेदार हो गए, तो उनसे प्रभावित होता है, लेकिन इसने कहा प्रभावित नहीं होता, तो ये आपका गलत हो जाएगा। सिर्फ हमारा assertion ठीक है और ये आपका गलत है, ए सही है लेकिन आर गलत है, आंसर यहां पर आपका थर्ड सही हो जाएगा। अब आप लोग बताइए किसके साथ यहां पर जा रहे थे, ठीक है, बहुत स्पीड स्पीड से जा रहे हैं भाई इसके अंदर, ठीक। अगला देखते हैं, नेक्स्ट आपके सामने दिया हुआ है, ये रहा आपके सामने आ गया assertion जो आपके सामने दिया हुआ है, नजर डालते हैं भाई।
assertion यानी कि अभिकथन आपको दिया हुआ है कि किसी संप्रत्यय यानी किसी कंसेप्ट पर चर्चा करते समय अध्यापिका को विभिन्न परिवेशों से संबंधित उदाहरण देनी चाहिए। अब देखो मैं भी तो आपको यही कर रहा हूं, मैं आपको assertion और रीजन के क्वेश्चन बता रहा हूं। उसमें एक क्वेश्चन मान लीजिए इस प्रकार से आ गया, प्रिंट रिच एनवायरनमेंट का आ गया पिछला क्वेश्चन, तो मैं आपको अलग अलग प्रकार के उदाहरण नहीं दे रहा, आपको बच्चों को उदाहरण और गैर उदाहरण दोनों चाहिए देने चाहिए। तो मैं तो आपको उदाहरण दे रहा हूं ना कि अपने ऐसे जो पड़ोस के अंदर ऐसे लोग होते हैं ना, जब गाली गलौज करे गेट लगा लिया करो ताकि बच्चा उनकी भाषा को ना सीखे, स्कूल में चेक करा करो, घर के अंदर ऐसी भाषा मत बोला करो। तो मैं आपको उदाहरण देता हूं ना, बढ़िया बढ़िया एग्जाम्पल आपको। तो ये देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए? भाई देनी चाहिए आपके। तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका ठीक हो जाएगा, जो यहाँ पर आपका assertion ठीक है। अब इसमें तर्क ये दिया है कि जो अधिगम करता है यानी जो लर्नर्स है, जो सीखने वाले होते हैं, वो शिक्षा के साथ एक जुड़ाव की भावना विकसित कर पाते हैं अगर उनके सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश से संबंधित उदाहरणों और अनुभवों को चर्चा में शामिल किया जाता है। ये तो हमारे लिए लाइन है। जो आप लोग यहाँ पर लर्नर्स हो तो शिक्षा के साथ जुड़ाव की भावना महसूस नहीं करते कि देखो सचिन सर पढ़ा रहे हैं, अभी देखो कैसा एग्जाम्पल देंगे, हमारे ऊपर मारेंगे किसी और के ऊपर मारेंगे। तो आप लोगों का क्या चर्चा में शामिल होने से जुड़ाव होता है नहीं होता? जुड़ाव होता है आप लोगों का। तो ये आपका तर्क यहाँ पर ठीक है, इसलिए आपको विभिन्न परिवेशों से संबंधित उदाहरण देने चाहिए क्योंकि बच्चा इनसे जुड़ाव महसूस करता है। तो आपके दोनों ठीक है और इसकी सही प्रकार से व्याख्या भी कर रहा है। आंसर यहां पर आपका फर्स्ट सही हो जाएगा, बिल्कुल ठीक आप लोग जा रहे हो, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला आपके सामने assertion क्या दिया हुआ है। assertion आपके सामने है कि विद्यार्थियों को अर्थ ग्रहण करने में, ठीक है, अपनी स्वाभाविक रुचियों को पोषित करने के लिए अवसर मिलने चाहिए। जैसे कि तरह तरह की वस्तुओं का उपयोग करो बेटा, प्रयोग करो और परीक्षण करो, टेस्ट करो, मानस मंथन यानी कि ब्रेन स्टॉर्मिंग करो और चर्चा यानी डिस्कशन करो। बिल्कुल ठीक बात है। देखा आप लोग भी यहाँ पर अर्थ ग्रहण कर रहे हो, मान लीजिए assertion और रीजन से संबंधित अर्थ ग्रहण करो तो आप लोग ब्रेन स्टॉर्मिंग का यूज कर रहे हो, ठीक है, मस्तिष्क के अंदर जो आप लोग तूफान ला रहे हो विचारों के। उसके अलावा डिस्कशन कर रहे हो, डिस्कशन तो हम आप कर ही नहीं पाते, आप लोग कमेंट बॉक्स में डिस्कशन कर रहे हो, ठीक है, तो डिस्कशन करना चाहिए। उसके अलावा एक्सपेरिमेंट करना चाहिए, परीक्षण करना चाहिए कि जो सर ने बताया हम भी इसी प्रकार से करके देखेंगे, चलो पी वाई क्यू लगाते हैं और इसी प्रकार से सोल्व करते हैं, ठीक है। ये करना चाहिए ताकि बच्चा चीजों का अर्थ ग्रहण कर सके और हमें बच्चों को मीनिंगफुल लर्निंग करानी है, लर्निंग नहीं करानी, मीनिंगफुल लर्निंग करानी है आपकी, ठीक है, तो आपका ठीक है। अब देखते हैं कारण क्या दिया हुआ है। कारण दिया है कि जो अधिगम की प्रकृति होती है वो क्रियाशील और सामाजिक है। देखो पहली बात तो ठीक है, पहले तो देख लो ये सही है गलत है, तो बिल्कुल ठीक दिया। लर्निंग कैसा होता है आपका, क्रियाशील और सामाजिक रहता है आपका, ठीक है, बच्चा समाज से तो इंटरेक्ट करके सीखता है, ठीक है, ये बात ठीक है। अब यहां पर जो बच्चा सीख रहा है अपनी रुचियों को पोषित करने के लिए इन तरीकों के माध्यम से सीख रहा है, तो ये आपका किससे सीख रहा है, सामाजिक है ना, और क्रियाशील होकर सीख रहा है ना, यानी बच्चा ब्रेन स्टॉर्मिंग कर रहा है, परीक्षण कर रहा है, प्रयोग कर रहा है, चर्चा भी कर रहा है, तो ये आपका इसका सही व्याख्या भी है। तो दोनों सही है, आर एक ही सही व्याख्या करता है, ठीक है। तो आप लोग किसके साथ हो, आप लोग फर्स्ट के साथ हो, बिल्कुल ठीक है, आप लोग यहाँ हो, ठीक है।
सर प्लीज स्मार्ट बोर्ड का कलर दूसरा रखिए, आंखों पर असर होता है। देखिए सबा मेराज, ये आंखों का कलर बिल्कुल ठीक होता है, ब्लैक वाले के अंदर और ज्यादा दिक्कत होती है बच्चों को देखने के अंदर, ठीक है। तो आप थोड़ी सी ब्राइटनेस को कम कर लेना, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला आपके सामने क्या दिया हुआ है, इसके ऊपर नजर डालते हैं, ठीक है। और अभी तो मैराथन बहुत बड़ी होने वाली है सीडीपी की 7 तारीख को, उसके अंदर तो आपका आ, बहुत लंबी क्लास चलती है, क्योंकि मैराथन में हल्की फुल्की नहीं देता, लंबी जाती है, जिसके अंदर पूरा खत्म करवाता हूं मैं आपका, ठीक है। देखिए नेट बचा के रख लेना, उस दिन मैंने अपनी पेड क्लास की भी छुट्टी करवा दी है, एप्लीकेशन पर किसी की क्लास नहीं होगी, सब बच्चे यहीं पर आएंगे, तो अपना नेट बचा के रख लेना 7 तारीख को, ठीक है, 8 बजे तक। अब देखिए अभिकथन assertion क्या है अगला, वह बच्चे जो उच्च आय वाले परिवार से है, यानी कि अमीर बच्चे हैं यहाँ पर, ठीक है, और उन बच्चों से अपना दिन बहुत अलग बिताते हैं जो निम्न आय वाले परिवार से, यानी कि मिडिल क्लास, यानी जो गरीब बच्चे हैं, दोनों अलग अलग प्रकार से दिन बिताते हैं। अमीर बच्चा घर के अंदर बैठकर गेम देख रहा होगा, ठीक है, या अपनी गाड़ी के अंदर घूम रहा होगा, और गांव का बच्चा क्या काम कर रहा होगा, साइकिल लेकर लग रहा होगा। उनके गेम भी अलग ही होते हैं गांव के बच्चों के, ठीक है, मार पिटाई के पेड़ पर चढ़ जाएगा, कुछ और गेम खेलेगा। आप लोगों को तो पता होगी, हम लोग भी तो भाई मिडिल क्लास है, ठीक है। तो ये आपके क्या होते हैं, दोनों से अलग होते हैं नहीं होते, या दोनों के सेम ही होते हैं, अलग अलग होते हैं ना, ठीक है। गांव वालों का कुछ ऐसे गेम है, शहर वाले के बच्चों को पता भी नहीं चलेगा, हवा भी नहीं आने देंगे, ठीक है, कि कौन सा गेम खेल गए। और शहर वाले के भी कुछ ऐसे है, गांव वाला देखेगा अरे यार ये कौन सा गेम है, हमने तो पहली बार ऐसा देखा है। तो क्या होते हैं, ये दोनों के दोनों अलग प्रकार से दिन यहां पर बिताते हैं। ये बात ठीक है ना, कोई ये तो नहीं कहेगा नहीं दोनों एक प्रकार से दिन बिताते हैं। अब देखते हैं तर्क सही है और सही है तो इससे क्या संबंधित है या नहीं है, कि जो बच्चे की जो संकल्पनाएं होती है, जो बच्चे के कंसेप्ट होते हैं बचपन में, वो सार्वभौमिक नहीं है, यानी कि आपके यूनिवर्सल नहीं है, तथा बचपन में बहुत विविधताएं होती है। बिल्कुल ठीक बात है। देखिए अगर गांव का बच्चा होगा वो अलग कंसेप्ट बनाएगा, गांव का बच्चा किसी गाड़ी को देखकर ये कहेगा अरे यार ये गाड़ी ऐसे भी चलती है, ये गाड़ी बड़ी भी होती है, छोटी भी होती है, इस गाड़ी की तो अपनी सीट भी बैठ जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से कोई कंसेप्ट बनाएगा। उसी प्रकार से अगर अमीर घर का बच्चा होगा उसको पता होगी अरे पापा ये जरा सनरूफ खोल देना, गाड़ी की रूफ खोल देना, इस बार हम थोड़ी बड़ी गाड़ी लेंगे। तो देखो कितनी विविधता है हर किसी के बचपन के अंदर होती है। तो सभी का बचपन एक जैसा नहीं होता, अलग अलग होता है। तो इसलिए जो आपका बचपन की जो संकल्पना होती है वो सार्वभौमिक यानी यूनिवर्सल नहीं है, सभी के लिए आपकी एक जैसी नहीं होती है। तो आपका क्या है, ये इससे फिर जुड़ा हुआ भी हो गया, क्योंकि ये फिर इसकी वजह से सार्वभौमिक नहीं है और बहुत विविधताएं होती है, इसलिए वो अपने अलग अलग दिन बिताते हैं, अमीर घर का भी अलग और निम्न परिवार वाले का अलग। तो ए और आर दोनों सही है, आर एक ही सही व्याख्या करता है, पहला यहां पर हो जाएगा। अब हम लोग पहुंच गए यहाँ पर चालीस हजार पर हम पहुंच गए। अच्छा मेरी आज व्हाइट टी शर्ट है ना, तो इसकी वजह से शायद थोड़ी आपको ब्राइटनेस लग रही होगी, ठीक है। चलो मैं कोशिश करूंगा कि व्हाइट वाली टी शर्ट ना पहन कर आऊं ताकि आपको मतलब थोड़ा इस प्रकार से ना लगे, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला, अगला आपके सामने हो गया चालीस हजार, अब आप लोग पहुंच गए हो। अभिकथन यानी कि assertion आपके सामने है, सभी विद्यार्थियों के समावेशन को सुनिश्चित करने के लिए क्लास में ज्ञान के प्रतिनिधित्व यानी इसके रिप्रेजेंटेशन के लिए नॉलेज के विविध प्रकारों का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। बताओ भाई, अब जितने भी आप लोग वीडियो देख रहे हो, अब यहाँ पर चालीस हजार बच्चे हो, बहुत संख्या होती है चालीस हजार, कई सारे गांव मिलाकर चालीस हजार बनेंगे। तो मैं आप सभी को समावेशित करके एक साथ एजुकेशन दे रहा हूं, तो दे रहा हूं ना, तो अलग अलग प्रकार की विधियों का इस्तेमाल कर रहा हूं। भाई मैं कह रहा हूं देखो आज assertion रीजन बता रहा हूं, उसके बाद संपूर्ण अलग अलग क्लास आएगी, फिर मैराथन क्लास आएगी, फिर साथ में पीवाईक्यू की प्रैक्टिस आप लोग कर लेना, मॉक टेस्ट लगा लेना, फ्री वाला मॉक टेस्ट भी मैंने आप लोगों को दिया हुआ है जो बच्चे लगाना चाहते हैं, ठीक है। तो मैं ये आप लोगों के लिए इस्तेमाल कर रहा हूं, तो आप बच्चों के सभी को समावेशित करने के लिए कर रहा हूं या नहीं कर रहा? बिल्कुल यहां पर कर रहा हूं, ठीक है। अब इसमें तर्क ये दिया है कि जो समावेशन की अवधारणा है, यानी जो इंक्लूजन का कंसेप्ट होता है, जहां पर सभी बच्चों को समान शिक्षा एक साथ देनी है, कोई भेदभाव नहीं करना, उसमें अधिगम अक्षमता यानी जो लर्निंग डिसेबिलिटीज वाले बच्चे होते हैं, कौन कौन से, जिसको डिसलेक्सिया हो जाएगा, डिसग्राफिया हो जाएगा, डिस्कैलकुलिया वगैरह ये हो जाएंगे, उसको वो तो शामिल है, परंतु इसमें भावात्मक कठिनाई से जूझ रहे बच्चे शामिल नहीं है। क्यों भाई? अगर यहां पर हमें इंक्लूजन करना है, सभी बच्चों का समावेशन करना है, तो हर प्रकार का बच्चा, बस बच्चा होना चाहिए, वो, वो कैसे भी प्रकार का हो, सामान्य हो, दिव्यांग हो, अमीर हो, गरीब हो, सामाजिक आर्थिक कैसा भी हो, तो सभी को हमको इसके अंदर शामिल करना चाहिए। इसने कह दिया भावात्मक कठिनाई से, यानी जो इमोशनली रूप से बच्चा परेशान चल रहा है, घर के अंदर कोई दिक्कत होगी, पेरेंट्स के अंदर कोई बात होगी, उसको शामिल नहीं करना। तो ये यहां पर आपका गलत दे दिया, ए सही है लेकिन आर गलत है, तो यहां पर आंसर जो हो जाएगा थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। ठीक है भाई, चलिए बढ़ते हैं अब आपके नेक्स्ट के ऊपर बढ़ते हैं। अगला क्या कहता है, क्या लग रहे हो ऊपर ऑलराउंडर <laughs> ठीक है, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, बहुत लेट गुड इवनिंग, बीच क्लास में मत जुड़ा करो, ठीक है। अगला आपके सामने दिया हुआ है अभिकथन यानी assertion दिया हुआ है। एक टीचर को विद्यार्थियों को अपनी चिंतन प्रक्रियाओं के बारे में, अपने सीखने के तरीकों के बारे में सोचने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। यानी कि बेटा सोचो कि जो assertion और रीजन के क्वेश्चन कैसे किए जा रहे हैं, और इस सोचने के अंदर इतने डूब जाओ तुम, इतने डूब जाओ ताकि मैं भी ना तुम्हें निकाल सकूं, ठीक है। मतलब तुम क्या हो कि सर जी आज हम assertion रीजन के क्वेश्चन में ऐसे डूब जाएंगे, तब बाहर निकलेंगे जब पूरी तरीके से हमको करना आ जाएंगे, ठीक है। यानी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सोल्व करेंगे, इनसे जुड़े हुए जैसे कंसेप्ट के क्वेश्चन आते हैं, प्याज आ गए या लर्निंग के आगे वो करेंगे, पेडागोजिकल क्वेश्चन करेंगे। मैंने कहा डूब जाओ तो ठीक है, जितना हो सके अपने चिंतन में डूब जाओ। <laughs> तो इसको करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, नहीं करना चाहिए? करना चाहिए। अच्छे काम में डूबने के लिए बोल रहा हूं, ये नहीं कह रहा जाके तालाब में कूद जाओ, कि अपने चिंतन में इतने डूब जाओ कि उस चिंतन के सभी व्यापक रूप से जितने भी उसके परिप्रेक्ष्य होते हैं उसके बारे में आप लोग जान पाओ, तो उसको यहां पर प्रोत्साहित करना चाहिए। ये नहीं करना चाहिए कि सर जी मैं डूबने जा रहा हूं तालाब में, डूब जा भाई डूब जा, और तुम भी डूब जाओ सारे के सारे, वो वाला डूबने की बात नहीं हो रही आपकी, ठीक है। अब इसमें कारण दिया हुआ है, पहले देखते हैं कारण ठीक है, और अगर ठीक है तो इसकी इससे रिलेट करता है कि जो अधिसंज्ञान होता है, जिसको आप लोग कहते हो मेटाकॉग्निशन, क्या बोलते हो मेटाकॉग्निशन, अधिसंज्ञान या परासंज्ञान के नाम से जिसको जाना जाता है। ये मैंने आपको बताया हुआ है कि जब बच्चा अपनी सोच के बारे में सोचना शुरू कर देता है, या जिसको आप लोग कह सकते हो जब बच्चा अपने चिंतन के बारे में चिंतन करना शुरू कर देता है, यानी अपने चिंतन में इतना डूब जाता है कि उस कंसेप्ट से संबंधित जिसके बारे में चिंतन कर रहा है उसका सभी परिप्रेक्ष्य में बच्चा यहां पर जानना शुरू कर देता है। तो मेटाकॉग्निशन उच्च क्रम के संज्ञानात्मक कौशल के विकास में मदद करता है, बिल्कुल ठीक यहां पर मदद करता है, इसलिए यहां पर बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए कि डूब जाओ अपने चिंतन के अंदर, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है, आर एक ही से व्याख्या करता है। आंसर यहां पर आपका फर्स्ट सही हो जाएगा, बिल्कुल ठीक। आप लोग सी के साथ क्यों जा रहे हो भैया, आप लोग ए यहाँ पर सही हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। क्या हो जाएगा? ए यहाँ पर सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला आपके सामने ये रहा, अगला आपके सामने दिया हुआ है अभिकथन यानी assertion दिया हुआ है। एक अध्यापिका को अपने विद्यार्थियों को किसी काम पर कार्य करते समय अपने विचारों और जो चिंतन होते हैं, यानी जो उसके थॉट होते हैं, जो उसके विचार होते हैं, उसके प्रक्रिया के मौखीकरण हेतु प्रोत्साहित करना चाहिए। करना चाहिए भाई आपका। मान लीजिए बच्चा कोई काम कर रहा है, ठीक है, अब देखो मैंने तो आपका मौखीकरण आपका दबा रखा है, भाई मेरी गलती नहीं है ना, <laughs> यूट्यूब पे है ही नहीं कि आप उधर से कुछ बोलोगे कि सर जी मेरी आवाज आ रही है, तो ऐसा कुछ यहाँ पर सिस्टम नहीं है। सिर्फ आप लोग यहाँ पर लिखित रूप में अपना हम लोग यहाँ पर आप लोग व्यक्त कर सकते हो अपने विचारों को, कुछ भी आप लोग यहाँ पर कमेंट बॉक्स में व्यक्त कर सकते हो। लेकिन अगर फिजिकल क्लास होगी, ठीक है, जो हमें स्कूल के अंदर मान लीजिए जैसे क्लास मिलती है, तो यहाँ पर अगर बच्चा अपने विचार और चिंतन प्रक्रिया के लिए मौखीकरण को इस्तेमाल कर रहा है, आपसे क्वेश्चन पुटअप कर रहा है, आपसे अपने डाउट को क्लियर कर रहा है या उससे संबंधित कुछ कंसेप्ट आपको बता रहा है, तो उसको आपको प्रोत्साहित करना चाहिए, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ पर बोलना शुरू कर देते ना तो भाई मैं तो नहीं कर पाता, क्योंकि आप लोग चालीस हजार लोग लाइव चल रहे हो, एक तरफ बोलना शुरू करोगे कान फट जाएंगे, ठीक है। तो चलो यूट्यूब ने काम ठीक दिया हुआ है। अब देखते हैं कारण इसमें ठीक है या नहीं है। अगला है निजी वाक, यानी कि जो आपकी प्राइवेट स्पीच होती है। मैंने कहा ना कि जो आपका जब पेपर ऑनलाइन हुए थे तो पेपर ऑनलाइन होने से पहले सीबीएसई ने एक आपका नोटिस निकाला कि अब आपका पेपर कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पर आएगा, रटने पर आधारित नहीं होगा। तो वहां पर एग्जाम्पलर के अंदर उन्होंने इनर स्पीच का एग्जाम्पल दिया था, जो वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि समझ पर आधारित करना है, ये नहीं कि इनर स्पीच प्राइवेट स्पीच किसने दी, सब बता देंगे, वाइगोत्स्की ने दी थी आपकी, ठीक है। एक सोशल स्पीच होती है, तीन स्पीच। तो यानी कि जो आपकी निजी वाक होती है, जो प्राइवेट स्पीच होती है, प्राइवेट स्पीच का मतलब खुद की स्पीच, प्राइवेट स्पीच जिसमें बच्चा खुद से अपना बात करता है। आपने देखा होगा आपके घर के अंदर अगर छोटा सा बच्चा होगा तो छोटा बच्चा खिलौने से खेलता रहता है। मान लीजिए बंदूक मिल गई तो बंदूक से अपने आप ही खेलता रहता है। अब मैं डिसुम डिसुम करूंगा, ढाई ढाई करूंगा, उसको किसी से मतलब नहीं है, खुद अपने आप से बच्चा खेलता रहता है और बोलता रहता है, तो वो उसकी होती है, वो उसकी प्राइवेट स्पीच होती है, ठीक है। तो प्राइवेट स्पीच विद्यार्थियों में उच्चतर श्रेणी के संज्ञानात्मक कौशलों के विकास में बाधक होती है। देखो बच्चे या बच्चे से जुड़ी कोई भी चीज मैं आपको बताता हूं बाधक नहीं होती। तो बच्चे की जो प्राइवेट स्पीच होती है ना, बाधक नहीं होती, संसाधन का काम होती है। क्योंकि बच्चा क्या काम कर रहा है, बच्चा अपने काम को रेगुलेट कर रहा है प्राइवेट स्पीच से, ठीक है। तो देखो अब मेरे हाथ में बंदूक आ गई, अब मैं इसको मारूंगा, अब ऐसे जाऊंगा, मतलब बोल भी रहा है और अपने काम को रेगुलेट भी करता जा रहा है। तो ये आपकी बाधक नहीं होती, प्राइवेट स्पीच महत्वपूर्ण होती है। तो ये यहां पर आपका गलत हो जाएगा। आगे इससे संबंधित तो होने की बात ही खत्म होगी, क्योंकि जब यहां पर आपका गलत हो गया तो ए सही है और आर गलत है, आंसर आपका थर्ड यहां पर सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो? थर्ड के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक जा रहे हो, ठीक है। जब बी वाला आपका गलत हो जाता है ना तो आधी संभावना तो वही खत्म हो जाती है कि भाई आपका इससे तो रिलेट करेगा ही नहीं। अब पहले तो ये देख लो कि आपके दोनों ठीक है दोनों गलत है, पहले उसके ऊपर ध्यान लगाया करो, ठीक है। अगला आपके सामने है अभिकथन यानी assertion कि कुछ संस्कृतियों में, कुछ कल्चर में पहले मासिक धर्म का आना उत्साह के साथ मनाया जाता है, जबकि अन्य संस्कृतियों में इसे गुप्त रखा जाता है। बिल्कुल ठीक बात है, ठीक है। जैसे मान लीजिए गर्ल्स के अंदर मेंस्ट्रुएशन साइकिल शुरू हो जाती है, मासिक धर्म उसके अंदर आ जाता है, तो कुछ लोग तो इसको सेलिब्रेट करते हैं और कुछ लोग क्या काम करते हैं, मतलब इसको गुप्त रखते हैं, किसी को बताते नहीं है। इनफैक्ट मैंने तो ये देखा हुआ है कि जो जैसे फीमेल के अंदर ही आता है उनको कई दिनों तक किचन में भी आने नहीं दिया जाता। इनफैक्ट शादी के बाद भी किचन में आने से मना करते हैं, क्यों भाई किचन में आने से क्या हो जाएगा, ठीक है।
अलग अलग संस्कृतियों में अलग अलग बात है, ठीक है। हम और आप लोग इस चीज का विरोध करेंगे तो हमारे बड़े वाले नाराज हो जाते हैं, फिर मानते नहीं है, ठीक है। वो कहते हैं तो बहुत पहले से चली आ रही है, तुम कौन सा इसको तोड़ दोगे, ठीक है। तो हर कल्चर में हर प्रकार की बात आपको देखने को मिलेगी, कहीं में इसको उत्साह की तरह मनाया जाता है और कहीं इसको गुप्त रखा जाता है। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, हर जगह ऐसी देखने को मिलती है, ठीक है। और ज्यादातर इंडियन सोसाइटी के अंदर जो है आपका इस चीज को गुप्त रखा जाता है। अब इसमें तर्क ये दिया है कि बच्चों के लिए बचपन के जो अनुभव होते हैं उनके सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भों के आधार पर अलग तरीके से होते हैं। देखो पहले तो बिल्कुल ठीक बात है कि बचपन के जो भी अनुभव होंगे, मान लीजिए यहाँ पर कोई लड़की है, अब बचपन के अनुभव किसने इसको गुप्त रखा इस बात को मासिक धर्म की, किसने इसको सेलिब्रेट करा, ठीक है। तो उनके जो अनुभव है उनके सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भों के आधार पर हुए ना, अलग अलग हुए ना, ठीक है। तो आपका क्या है, ये इसके बारे में सही प्रकार से व्याख्या भी कर रहा है, ए और आर दोनों सही है और ए इसकी सही प्रकार की व्याख्या भी करता है, ठीक है। चलिए भैया अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा। अगले के अंदर assertion आपको दिया हुआ है। assertion क्या दिया हुआ है कि शिक्षकों को बच्चों के मूल्यांकन के लिए मानकीकृत पाठ्यक्रम और प्रक्रियाओं का पालन करना चाहिए। मैंने आपको बताया हुआ है जहां पर भी आपको मानकीकृत आ जाए, मानक आपके सामने हो जाए, स्टैंडर्डाइज आपको देखने को मिल जाए, ठीक है, उसको देखते आप लोग क्या काम कर देना, काट देना, क्योंकि आपका नेगेटिव टैग वर्ड होता है, ठीक है। तो मानक पाठ्यक्रम हम किसी चीज बच्चों के लिए आप यूज नहीं कर सकते। अभी कथन हमारा गलत, आधी टेंशन खत्म। अब तर्क देखते हैं, तर्क ठीक है या तर्क आपका क्या है, बस तर्क में ये नहीं देखना कि इससे मतलब आपकी सही व्याख्या कर रहा है नहीं, क्योंकि आपका गलत हो गया। अब ये देखना है कि ये आपका ठीक है या गलत है। समावेशी शिक्षा का उद्देश्य मतभेदों को खारिज करके सभी को समान बनाने की दिशा में काम करता है। देखो समावेशी शिक्षा ये नहीं कहती कि जो आप लोगों के बीच में मतभेद है वो खारिज कर दिया, ठीक है। मान लीजिए कोई आपका हाइट में कम है, फिजिकल डेवलपमेंट की बात करूं, कोई हाइट में ज्यादा है, किसका दिमाग कम है किसका दिमाग ज्यादा है, नहीं नहीं खारिज करो, सब एक जैसे, सभी को एक साथ पढ़ाओ। कैसे पढ़ेगा भाई? अगर कोई बच्चा कम स्पीड से पढ़ रहा है, कोई बच्चा ज्यादा स्पीड से पढ़ रहा है, तुम उनको एक साथ कैसे करोगे? खारिज नहीं कर सकते। तो यहां पर इसने कह दिया ना मतभेदों को खारिज कर सभी को एक समान बनाने की दिशा करनी चाहिए, तो आपके दोनों गलत हो जाएंगे, ए और आर दोनों गलत है। सो राइट आंसर यहां पर आपका फोर्थ सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो, आप लोग भी अलग अलग बता रहे हो, ठीक है। हम्म, सर हमारे यहाँ भी ऐसे होता है, ठीक है। हाँ मैंने वही कहा, हर कल्चर में मतलब अलग अलग प्रकार की बातें कही रहती है, ठीक है। तो हमारे जो इंडियन कल्चर है तो उसके अंदर अलग प्रकार की बात है, आप लोग फॉरेन कंट्री के अंदर जाओगे वहां अलग प्रकार की बात है। जैसे मैंने आपको बताया हुआ है कि जैसे कैरोल गिलिगन ने जो आपके लॉरेंस कोलबर्ग के सिद्धांत की आलोचना करी थी, तो उसमें जेंडर बाइस करा था कैलो जो आपके कोलबर्ग थे, और उन्होंने कहा क्या कहा था कि इस पर आपके कल्चर का प्रभाव पड़ता है। जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था कि जैसे हम लोग आपस में मिलते हैं तो कैसे मिलते हैं, आपस में शेक हैंड करते हैं और भाई कैसे हो, हाथ मिलाते हैं, या फिर नमस्कार दुआ सलाम कुछ भी करते हैं। लेकिन फॉरेनर कैसे मिलते हैं, मुंह से मुंह ऐसे मिलाते हैं, ठीक है। आपने देखा करण जौहर या बॉलीवुड के एक्टर करते हैं। अब सोचो आप लोग पास पड़ोस के अंदर कोई आपकी जानने वाली लड़की आ रही है, आंटी आ रही है, और आंटी को देखते सीधा मुंह मिलाओ, बहुत तसल्ली से तोड़ेगी। तो कल्चर का प्रभाव पड़ा नहीं पड़ा? बिल्कुल कल्चर का प्रभाव पड़ा है आपके सामने, ठीक है। चाहे करके देख लेना।
अगला आपके सामने दिया हुआ है अभिकथन यानी कि assertion दिया हुआ है, विद्यार्थी जिन्हें एडीएचडी है यानी कि attention deficit hyper activity disorder है, वो ऐसे सुनियोजित उपागम जिसमें दृश्यिक व श्रावणिक विकर्षण को कम किया जाता है उससे लाभान्वित होते हैं। देखो पहले ADHD, attention deficit hyper activity disorder, यानी जो बच्चा यहाँ पर अपने ध्यान को एक जगह केंद्रित नहीं कर पाता, ठीक है, मान लीजिए आप में से भी कोई बच्चा बिल्कुल ध्यान केंद्रित नहीं कर पाता, वो क्या काम कहता है, रीमा जी आप कहाँ से हो, रीमा जी कह रही है सोनू जी आप कहाँ से हो, मतलब पढ़ाई पे दिमाग नहीं है, पूरे टाइम इसी पर दिमाग लगा रहे, तो मैं भी उसको इसकी कैटेगरी के अंदर रख दूंगा, ठीक है। और वो एक जगह पर अपने क्या होते हैं, बहुत ज्यादा हाइपर एक्टिव होते हैं, एक जगह पर टिकते नहीं है, आप उनको बैठा दोगे भाग जाएंगे, कोई मूवी दिखाओगे खड़े होकर भाग जाएंगे, कुछ भी कहोगे तो सुनेंगे नहीं। तो ऐसे कौन से होते हैं आपके अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी आपका एक प्रकार का डिसऑर्डर होता है। अगर हम देखने से संबंधित और आपके सुनने से संबंधित जो डिस्ट्रैक्शन होते हैं, विकर्षण होते हैं, अगर उसको कम कर दे तो बच्चे के लिए आपके महत्वपूर्ण रहेंगे ना, लाभ देंगे, बिल्कुल यहां पर लाभ देंगे। तो यहां पर assertion आपका ठीक हो जाएगा। अब इसमें तर्क यह दिया है विद्यार्थी जिन्हें एडीएचडी है, ठीक है, आप में से भी कुछ लोगों के अंदर अभी सिम्टम्स आ रहे होंगे, आपस में कर रहे होंगे, ठीक है, देखते रहिए उनके अंदर अभी एक दो के अंदर सिम्टम्स आ रहे होंगे, तो उनको ध्यान कर पाने की अवधि कम होती है, वह उनका ध्यान आसानी से भंग हो जाता है। बिल्कुल ठीक बात करिए, जैसे अभी मैं सीडीपी का टाइमर लगाया हुआ है या कभी-कभी मैं टाइमर लगा देता हूँ, यार मैंने एक दिन रात के अंदर खड़ा हुआ तो दो बजे देखा तो ऐसे खोलकर देख रहा है यूट्यूब को, भाई आपस में आपस में बातें करने में लगे पड़े थे। मैंने यार बहुत निकम्मे हैं, लेकिन क्या करे, टाइमर लगाना पड़ता है और बच्चों के लिए ये आपस में बातें करते रहते हैं, ठीक है, इस प्रकार के काम करते हैं। तो जिन्हें एडीएचडी है उनको ध्यान कर पाने की अवधि कम होती है, बिल्कुल ठीक बात है, अपना ध्यान एक जगह नहीं लगा पाते और उनका ध्यान आसानी से भंग भी हो जाता है, कोई भी उनका ध्यान भंग कर या कर सकती है। तो आपके दोनों ठीक है और इसकी सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है, आंसर आपका पहला यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं कि अगला आपके सामने क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट आपके सामने assertion ये रहा आपके सामने assertion कि विद्यार्थियों को विभिन्न अधिगम रणनीतियों का उपयोग कब, कहां और क्यों करना है, इसके बारे में स्वनियामक ज्ञान सिखाया जाना चाहिए, यानी उनको सेल्फ रेगुलेटरी नॉलेज यहां पर उनको देनी चाहिए ताकि बच्चे अपने ज्ञान को खुद से रेगुलेट कर सके। जैसे मैंने आपको प्राइवेट स्पीच, इनर स्पीच के अंदर बताया था। तो क्या ये वाली बात ठीक है या गलत है? बिल्कुल ठीक बात है भाई। यहां पर अगर उनको अलग अलग प्रकार की अधिगम रणनीतियों का इस्तेमाल करना है, अलग अलग प्रकार की स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल करना है, तो यहां पर उसका कब, कहां और क्यों करना है इसके बारे में बच्चों को बताना चाहिए ताकि बच्चे अपना उसका इनके बारे में जानकर उसका इस्तेमाल कर सके, ठीक है। तो ये ठीक हो गया। कारण इसमें दिया है कि एक अधिगम रणनीति को, यानी एक लर्निंग की जो स्ट्रेटेजी होती है उसको बनाए रखने और उसे नियोजित करने की संभावना बढ़ जाती है। कब बढ़ जाती है? यदि विद्यार्थियों को पता है कि इसका उपयोग कब, कहां और क्यों करना है। बिल्कुल ठीक बात है। अगर बच्चे को यह पता लग जाएगा कि ये सीडीपी मुझे कहां पढ़नी है, कब पढ़नी है और क्यों पढ़नी है, तो क्या उसकी जो लर्निंग की जो आपकी संभावना है बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी? बिल्कुल आपकी लर्निंग की संभावना बढ़ जाएगी। इसलिए यहां पर विद्यार्थियों को अलग अलग अधिगम रणनीतियों का उपयोग ये कब, कहां, क्यों है इसके बारे में करवाना चाहिए, यानी दोनों ठीक है और इसकी सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है। आंसर आपका पहला यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक। ठीक सर, पोल क्वेश्चन से पहले आ जा रहा है। सत्य वर्मा भाई सौरभ दे रहा है पोल, आप सौरभ को बोलो कि पोल सही से दो, ठीक है।
चलो भाई अगला देखते हैं, अगला आपके सामने क्या हुआ है। अगला आपके सामने दिया हुआ है, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए। हाँ भाई पढ़ लेते हैं बाद में, पहले असर्शन के ऊपर आ जाओ। असर्शन देखो इस बार क्या दिया हुआ है। अब एक क्वेश्चन ईवीएस से आ गया, अभी आपका EVS science social science language से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, वो भी मैंने एक एक करके लिए हुए हैं। ईवीएस के सीखने को अवलोकन यानी ऑब्जर्वेशन, पहचान या वर्गीकरण यानी क्लासिफिकेशन आदि से संबंधित प्रक्रिया कौशल यानी जो उसके प्रोसेस स्किल होते हैं, ठीक है, तो प्रोसेस स्किल के बारे में मैंने आपको बताया हुआ है, एनसीईआरटी के शुरू में ही दिए हुए, तो उनके लिए उन्मुख होना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है, ये तो आपके बड़े महत्वपूर्ण होते हैं। प्रक्रिया कौशल शुरुआत में एनसीईआरटी के फर्स्ट पेज में आपको दिए हुए हैं, ठीक है, तो इनके लिए उन्मुख होना चाहिए, बिल्कुल उन्मुख होना चाहिए, क्योंकि इनके माध्यम से तो बच्चा चीजें सीखता है और खासकर अपने एनवायरमेंट के प्रति। अब इसमें कारण दिया है, क्या ये ठीक है, पहले ही देखते हैं। विभिन्न प्रक्रिया कौशल जैसे ये, ये तीन तो आपके सामने लिखे हुए हैं, उनको प्राप्त करने के माध्यम से ईवीएस के सीखने के परिणाम को हासिल करने की संभावना होती है, ये बिल्कुल ठीक है। इसलिए हमें जो आपके प्रक्रिया कौशल होते हैं जैसे ये दिए हुए, उससे संबंधित इनको चीजें बतानी चाहिए, ये बच्चों को समझानी चाहिए। तो ये नहीं यार <laughs> कहा गया भाई आपका ए और आर दोनों सही है, आर ए के सही व्याख्या करता है, अभी मैं पहले को लगा देता, ठीक है। तो आंसर यहां पर आपका सेकंड सही हो जाएगा। I hope आप लोग भी इसी प्रकार से आंसर लगाओगे, कभी गलती के अंदर लगा दो कुछ भी, ठीक है, और गोले भरने के अंदर ध्यान रखा करो, बहुत गलती होती है, ओएमआर सीट पर प्रैक्टिस कर लेना। अगला आपके सामने दिया हुआ है कि अभिकथन यानी असर्शन आपको दिया हुआ है कि गणित पाठ्यचर्या यानी जो मैथ्स का करिकुलम है उसको सुसंगत होना चाहिए। देखो मैंने आपको संपूर्ण मैथ्स पेडागोजी के अंदर बताया था कि जो आपकी मैथ्स की जो करिकुलम है उसमें क्वेश्चन पूछा गया था वो आपकी कोहर्ट यानी कि सुसंगत होनी चाहिए, बच्चे से रिलेटेबल होनी चाहिए और आपकी महत्वाकांक्षी होनी चाहिए, ठीक है, क्या होनी चाहिए, वो आपकी महत्वाकांक्षी होनी चाहिए। ये बात आपके एनसीएफ 2005 इस बात को करता है। जब एनसीएफ करता है तो किसी के अंदर इतनी हिम्मत है उसको गलत कर दे नहीं, तो ये आपका असर्शन ठीक हो गया। अब कारण देखते हैं कि विद्यार्थी देख सकते हैं कि कैसे एक गणितीय विचार मत दूसरों के साथ जुड़ता है और इस प्रकार वे नई समझ एवं कौशल को विकसित करने में सक्षम होते हैं। बिल्कुल ठीक है, जो गणित के अंदर हम कोई भी कंसेप्ट सीख रहे हैं, मान लीजिए हमने जोड़ घटा गुणा भाग सीखा और बोर्ड मास पर आधारित क्वेश्चन आ गया, तो पहले हमें जोड़ घटा गुणा भाग आने चाहिए ना, तभी तो हम बोर्ड मास का क्वेश्चन सोल्व करेंगे। और इसलिए हमें जो गणित की जो पाठ्यक्रिया है वो सुसंगत होनी चाहिए। तो दोनों सही है और आर सही इसकी प्रकार से व्याख्या कर रहा है, तो आंसर आपका पहला यहां पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब ये क्वेश्चन आपका एक लैंग्वेज से पूछा हुआ है, देखिए क्या पूछा हुआ है लैंग्वेज से, ठीक है, कोई भी आपकी लैंग्वेज हो, हिंदी इंग्लिश संस्कृत कुछ भी लैंग्वेज हो। असर्शन आपको दिया हुआ है अभिकथन कि शिक्षार्थी भाषा अर्जित करते हैं, बिल्कुल भाषा अर्जित करते हैं, क्योंकि वो ऐसा करने के लिए आनुवांशिक रूप से पूर्वानुकूलित होते हैं और ऐसे में परिवेश की कोई भूमिका नहीं होती है। यार जो बच्चा भाषा को अर्जित करता है तो अपने परिवेश से तो अर्जित करता है। चलो मैं वाइगो उसकी बात मान लूं, चोम्स्की की बात मान लूं कि भैया एलईडी होता है, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस होता है, अपने आप ही भाषा को सीख लेता है। लेकिन मान लीजिए अगर दूसरी भाषा सीखनी है तो, तो उसे परिवेश की जरूरत है ना। मान लीजिए इंग्लिश सीखनी है तो इंग्लिश के लिए स्कूल, टीचर, किताबें वो उसको चाहिए ना। तो परिवेश की कोई भूमिका नहीं होती है, ये तो भाई आपका गलत हो गया। परिवेश की भूमिका होती है, सीख कर दिखा दो कोई दूसरी भाषा। या पैदा होने के बाद बच्चा कहेगा मुझे इंग्लिश भी आती है, हिंदी भी आती है, संस्कृत, फ्रेंच सब आती है, कहेगा बच्चा हुआ है या पता नहीं क्या हुआ है, ठीक है।
अब इसमें तर्क ये दिया है, अब सीधा हमें देखना है कि क्या तर्क ठीक है या गलत है, बस और नहीं देखना कि भाषा अर्जन में यानी लैंग्वेज एक्विजिशन में जो बच्चा अपनी पहली भाषा को यानी मातृभाषा को यहाँ पर अर्जित करता है, शिक्षार्थी केंद्रित कक्षाएं परिवेश का बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है, बिल्कुल यहाँ पर प्रभाव पड़ता है। तो तर्क इसमें यहाँ पर ठीक है और इससे संबंधित होने की तो बात ही गलत है। ए गलत है परंतु आर सही है, तो आंसर इसके अंदर आपका पहला यहाँ पर सही हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर ए ए के साथ जा रहे हो। देखो यही क्वेश्चन जैसे मैं आपको समझा रहा हूं, मैं आपको कुछ टर्म समझा देता हूं, यहाँ पर ही आपको आसान लग जाते हैं, लेकिन एग्जाम के अंदर ही आपको जो आपका पेपर आएगा ना उस पर बड़े बड़े छपे हुए देखने को मिलते हैं, <laughs> तो वहां पर कंफ्यूज मत हुआ करो, ठीक है, आराम से समझा करो, आपका आंसर निकलेगा, ठीक। अगला आपके सामने दिया हुआ है, assertion आपको दिया हुआ है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने बचपन में रोजमर्रा की जिंदगी में जातिगत पक्षपात झेला था। तो भाई ये तो सभी को पता है, पक्षपात झेला था या नहीं बना था। देखो संविधान के निर्माता है, संविधान उन्होंने हमारे लिए बनाया, ठीक है, तो उन्होंने पक्षपात झेला था, ये बात तो ठीक है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जो झेला था। अब इसमें कारण दिया है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के जो पिता है एक सैनिक स्कूल में पढ़ाते थे। अच्छा मुझे बताओ कमेंट बॉक्स में, जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के जो फादर थे वो क्या काम करते थे। अब देखिए मैं कहता हूं कि वो कुछ भी काम करते थे, मान लीजिए कोई जॉब करते थे या सैनिक स्कूल में पढ़ाते थे, तो कुछ भी कराते थे, बट ये आपका इससे तो रिलेट नहीं कर रहा ना, ये जातिगत पक्षपात से तो रिलेट नहीं कर रहा। मतलब उनके फादर कुछ भी करते थे, मान लीजिए पढ़ाते थे या उनके फादर किसी पोस्ट पर थे या कुछ और काम करते थे, बट ये आपके assertion से संबंधित नहीं है। assertion में डॉक्टर जो भीमराव अंबेडकर है उनके बारे में कहा गया कि उन्होंने जातिगत पक्षपात झेला, तो उन्होंने झेला, लेकिन इनके पेरेंट्स से संबंधित नहीं है। तो यहां पर जो आपका दिया हुआ है assertion वो ठीक है, लेकिन आ, आ, ये इसकी सही प्रकार से व्याख्या नहीं कर रहा है, ठीक है, यानी ये इसकी सही प्रकार से व्याख्या नहीं है, तो आप लोग यहां पर सेकंड के साथ यहां पर चले जाओगे, सही व्याख्या नहीं है। क्या थे भैया आपके, आपने बताया नहीं, सूबेदार थे ब्रिटिश आर्मी में। क्या थे इनके जो फादर थे ब्रिटिश आर्मी में सूबेदार थे, ठीक है। तो ए और आर दोनों ठीक है, और नहीं दोनों ठीक क्या कह रहा हूं, सैनिक स्कूल में पढ़ाते थे, आ, ब्रिटिश आर्मी में सूबेदार थे मेरे ख्याल से यार, ठीक है। तो ओ, इसमें आप लोग व्याख्या तो सही नहीं है, लेकिन ये आपका सूबेदार या सैनिक स्कूल में पढ़ाने की बात हो रही है तो मे भी आपके ये ठीक हो सकते हैं, एक बार यार इसको बताना, ठीक है। लेकिन इसकी सही व्याख्या नहीं है क्योंकि आपके अलग इसके बारे में संदर्भ कह रहा है। तो ये आपका सेकंड ये ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर सही व्याख्या नहीं है, ठीक है। तो ये बात आप लोग समझ गए। सैनिक स्कूल की बात होगी यानी कि आर्मी स्कूल की बात होगी तो जरूर रिलेट करता होगा, या तो क्वेश्चन इस प्रकार का दिया हुआ है वरना आ, मेरे बोलने के अंदर फर्क होगा, ठीक है, लेकिन इससे संबंधित नहीं है, आंसर आपका सेकंड ही जाएगा, ठीक है। आप लोग किसके साथ जा रहे हो? मॉक टेस्ट कहाँ मिलेगा सर पहले बताओ। अरे मैं अंबेडकर जी के बारे में बात करो, आप मॉक टेस्ट के बारे में बात करो। Mock test Sachin academy official पर मिलेगा, ठीक है, तो वो फ्री में मिलते हैं, दो दो मॉक टेस्ट मैंने आप लोगों के लिए दिए हुए पेड बच्चों के अलावा, ठीक है, वरना पेड को तो सारी चीज मिलती है। अगला देखते हैं आपके सामने क्या दिया हुआ है। assertion आपके सामने दिया हुआ है, सामाजिक विज्ञान यानी सोशल साइंस पढ़ाना उत्तरोत्तर रूप से जटिल व चुनौतीपूर्ण होता जा रहा है, बिल्कुल ठीक होता जा रहा है आपका, ठीक है। दिन पर दिन सोशल साइंस का पेपर आपके सीटेट के एग्जाम में हार्ड होता जा रहा है, जब से पेपर आपका ऑनलाइन हुआ है ना तब से ज्यादा हार्ड होता जा रहा है, ठीक है। तो इसको पढ़ना जो है हार्ड होता जा रहा है, छोटे बच्चे क्या, मैं तो बड़ों बच्चों के संदर्भ में भी इस वाली बात को कह सकता हूँ, ठीक है।
हाँ हाँ, मैंने भी मतलब आर्मी में ब्रिगेडियर थे, मैंने भी जहाँ तक यही पढ़ा था, लेकिन आर्मी स्कूल में पढ़ाते थे तो मैं भी हो सकता है क्योंकि आर्मी से संबंधित ये आ गया, तो मैं भी ऐसा नहीं है कि सीबीएसई सभी ऑप्शन को ठीक देता हो, कुछ ऑप्शन के अंदर गड़बड़ी कर देता है। जैसे एफएलएन के बारे में जब उन्होंने दिया था तो एफएलएन के बारे बारे में एनईपी में अलग बात कही गई है टाइम डेट की बात, और जब निपुण प्रोग्राम आया था उसमें अलग बात थी, ठीक है। चलो भाई, सामाजिक विज्ञान क्या होता जा रहा है, चुनौतीपूर्ण होता जा रहा है नहीं होता जा रहा? कह दो भाई चुनौतीपूर्ण होता जा रहा है, बताओ सोशल साइंस वालों। हाँ भाई चैलेंजिंग होता जा रहा है सर जी, पास कैसे करेंगे, <laughs> ठीक है। अच्छा, इसकी परसों होगी संपूर्ण एसएसटी और संपूर्ण साइंस की जो आपकी क्लास होगी, और संपूर्ण यूएस एनसीईआरटी उससे पहले हो जाएगी आपकी, ठीक है। अब इसमें कारण ये दिया है कि भारत के शिक्षण संस्थानों में पढ़ाने के लिए पेशेवर रूप से प्रशिक्षित समाज जो होता है वैज्ञानिकों की कमी नहीं है। अरे नहीं भाई, हमारे देश के अंदर किसी चीज की कमी नहीं है। हमारे पास देखो वीरेंद्र सर है, अभी वो आपके आ, दूसरे सर का नाम क्या है, अमित सर है, ठीक है। तो ये अभी से वीरेंद्र सर, अमित सर देखो किस प्रकार की सोशल साइंस आपको पढ़ाते हैं, रिलेट करके पढ़ाते हैं, ठीक है। तो टफ होता जा रहा है, लेकिन ऐसी बात नहीं है कि कमी नहीं है, ठीक है। तो आपका ए ठीक है लेकिन आर गलत है, ए सही है परंतु आर गलत है, थर्ड यहां पर आपका सही हो जाएगा। अगले की ओर बढ़ते हैं, देखिए अगला क्या दिया हुआ है उसके ऊपर हम लोग यहां पर नजर डालते हैं। अगला देखिए क्या दिया हुआ है कि assertion यानी अभिकथन आपको दिया हुआ है। पेट्रोलियम को काला सोना कहा जाता है, बिल्कुल कहा जाता है। पेट्रोल को ब्लैक गोल्ड कहा जाता है, ठीक है। काला सोना आपको पता ही है कितना कीमती है आपका <laughs> पेट्रोल, तो काला सोना इसको यहां पर कहा जाता है। अब इसमें जो रीजन दिया है, जिसको तर्क बोल लो, विवेचन बोल लो, कुछ ही बोल लो, पेट्रोलियम के जो भंडार है वो काली मिट्टी में पाए जाते हैं। जी नहीं, काली मिट्टी में तो नहीं पाए जाते, ठीक है। तो ये आपका गलत हो गया, सिर्फ आपका पहला ठीक है, ए सही है परंतु आर सही नहीं है, ठीक है। तो आंसर यहां पर आपका थर्ड सही हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहां पर मैंने आपको assertion और रीजन के सभी क्वेश्चन कराए और सभी सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ ना कुछ मैंने क्वेश्चन लिए, और क्वेश्चन लेने का मेरा मतलब मकसद यही था कि एक बार आप इनको देख लो, पढ़ लो, समझ लो और कैसा आपको आंसर देना होता है। अब ईमानदारी से मुझे अपना स्कोर बताइए कि तीस में से आपका कितना स्कोर हुआ है, वो मुझे आप लोग बता दीजिए। और उसके अलावा सात जनवरी को जो आपकी मैराथन क्लास रहेगी सीडीपी की आठ बजे, तो उसके लिए आप लोग नोटिफाई कर लेना, मैंने टाइमर डाला हुआ है, ठीक है, थंबनेल डाला हुआ है, नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अभी आपकी संपूर्ण ईवीएस एनसीईआरटी, संपूर्ण सोशल साइंस, संपूर्ण साइंस और संपूर्ण आपकी इंग्लिश आने वाली है, ठीक है। और फिर मैं आपके लिए हार्ड पेपर लाऊंगा आपके एग्जाम तक, फिर कुछ आसान चीज नहीं चलेगी, ठीक है। और जो आपकी मैराथन आएगी, मैराथन के अंदर हार्ड, मॉडरेट और कुछ इजी, इस प्रकार के कंसेप्ट आएंगे जो सीडीपी वाली क्लास के अंदर मैं आपको लेकर आऊंगा सात जनवरी को, ठीक है। अब यार अपना स्कोर बता दो कितना आपका स्कोर हुआ है। देखो हमारी क्लास खत्म होने वाली है, लेकिन आप लोग अभी भी चालीस हजार मतलब डटे हुए हो, ठीक है। यार thank you <laughs> आप लोगों का लास्ट तक डटे रहने के लिए, ठीक है। चालीस हजार ही आपकी संख्या है। स्कोर मैं एक बार पढ़ लेता हूं आपका एक एक करके।
दीन बंधु राज छब्बीस है, रुपेश भगत छब्बीस है, रूबी के आपके अट्ठाईस है, मुकेश के उनतीस है, कृष्णा सागर सत्ताईस है, रोशनी के अट्ठाईस है, सुमन कुमार पच्चीस है, बी के यादव छब्बीस है, मोहम्मद शहनवाज आपके अट्ठाईस है, सुमन सरकार उनतीस आपके, Mausam Sharma love you sir love you भाई ऑल, ठीक है, रिंकी वर्मा सत्ताईस है, यादव क्वीन छब्बीस है, प्रतीक्षा जायसवाल चौबीस है, अंजनी साइनी पच्चीस है, रंजीत कुमार आपके तेईस है, साफिक अंसारी के उनतीस है, खुशी मिश्रा के उनतीस है। देखो कितने बढ़िया नंबर आ रहे हैं, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम आएंगे, बस आपको चीजें पता होनी चाहिए, कंसेप्ट क्लियर होनी चाहिए कि भाई लैंग्वेज से पूछ रहा है, जीन प्याज से पूछ रहा है, डेवलपमेंट से पूछ रहा है, और आपके जो पेडागोजिकल क्वेश्चन आते हैं कि आपको आंसर कैसा देना है बच्चों के बारे में, ठीक है। आप लोगों का एक क्वेश्चन गलत नहीं होने का है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो भाई आप लोग इसको अपना दोस्त यार के पास शेयर कर देना और उनको बता देना सात तारीख को तैयार रहे अपना। और बाकी मैं मिलूंगा आप लोगों से कल आठ बजे, ठीक है। कल हमारी आठ बजे होगी जो आपकी एनसीईआरटी की क्लास होगी, ठीक है। तो कल मैं आपको आठ बजे मिलूंगा, तब तक पढ़ते रहना, ध्यान रखना। Good night, take care.